हेलो गाइज, वेलकम इन आर ओडिट डिसकेशन, I am CA का पिल गोयल and today is our lecture number स्वागत है सभी बच्चों का face to face class में, live class में, centers पर और योट्यूब पर देख रहे हैं उन सभी बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत है आज के live lecture में चलो जी, भगवान श्री गनेश का नाम लेते हुए, आज हम करते हैं हमारी class start आप बताएंगे पिछले तीन lecture में हमने क्या क्या किया है, सबसे पहले lecture में आप लोगोंने क्या क्या था आपने समझा था, सर जब भी हम किसी financial statement का audit करते हैं, जो सबसे पहला step होता है, वो होता है walkthrough अभी मैं अंदर नहीं जा रहा ठीक है, walkthrough के अंदर क्या है, फिर second class के अंदर हमने क्या देखा था, बताइएगा हमने देखा था, complete flow of audit, पूरा flow of audit हमने discuss किया था, कि अगर हमें किसी एक account का, एक item का अगर audit करना है, तो क्या-क्या step रहने वाले हैं, yes or no जिसके अंदर आपके multiple step आ गए थे, number one, walkthrough, number two, TOC, और TOC के बाद हम करते हैं, sampling, और उसके बाद कौन सा audit procedure आता है, substantive audit procedure, substantive audit procedure में आपने दो तरह के procedure लगाए थे, number one, test of detail, और number two, other audit procedure, इन substantive audit procedures को लगा कर, हम क्या satisfy करते हैं, adjustments, क्या satisfy करते हैं, और कौन-कौन सी adjustments होती है, C, C का मतलब क्या था, completeness, E का, existence, A से accuracy, V से evaluation, R से, right and obligation, O से basically, right and obligation, and P से presentation, याद है आप लोगों को, ये हमने सारी adjustments को satisfy कर लिया था, क्या सिर्फ sampling करकर, sampling मतलब TOD, test of detail, क्या हम सभी adjustments पे comfort ले सकते हैं, नहीं ले सकते, तो इसका मतलब to get comfort, get to satisfy all the assertions, हम क्या करते हैं, बेटा, दो तरह के audit procedure लगाते हैं, कौन-कौन से, test of detail and other audit procedures, मानते हो, ये था, एक मोटा-मोटा discussion, उसके बाद हमने कुछ plain, बारीक concept किये थे, number one, independence of auditor, क्या था, definition आप लोगों ने किया था शायद, इसके अलावा कुछ हमने cover किया है, नहीं, मैंने दोनों ही class के concept के notes, आपके साथ telegram पे share कर दिये थे, कैसा अभी student को मिल गए, या नहीं मिले, मिल गए जी, register ले आए, दो register के लिए बोला था, आज की class से देखो mandatory है, आज की class से आपको थला उठा के लाना पड़ेगा, थला मतलब जोला, जोला मतलब back, आज की class के बाद से हमारी जितने भी classes होंगी, आपको दो register हमेशा carry करने है, daily writing practice भी, और आपका notes या concept की register को भी आपको maintain करने है, आज एक YouTube पे वीडियो डाला था सुबह, कितने बच्चों ने देख लिया, तकरीबन दो मिनट का था, नहीं देखा तो मैं repeat कर देता हूँ, आज से from today onwards, मैं daily एक मिनट का वीडियो दूँगा आप लोगों को, ठीक है, YouTube पे भी आएगा, टेलिग्राम पे भी आएगा, उस एक मिनट में आपको daily एक कोशन दिया जाएगा, जो कोशन आपको लिख कर देखना है, आप उसे revise कीजेगा आराम से, 5 मिनट से 7 मिनट लगते, revise करने में, और बिना देख कर लिखने की कोशिश कीजेगा, नहीं लिखा जाए, छोड़ना नहीं है, देख कर लिखना है, ले 4 मंथ के अंदर, I will try कि आप 200 कोशन मेरे साथ हाथ से लिख लो, apart from your daily, जो अपने टेस्ट होंगे, उनके अलावा, और एक उर सच्चा ही बता हूँ आपको मैं, आज आपकी 4th क्लास है, 90% स्टुडेंट, मेरे ही, ये काम नहीं करने वाले हैं, 90%, तो अब आपको decide करना है, भाई, आपको 70 प्लस लेकर आने हैं, तो आप इस activity में participate किजेगा, hardly it will take your 15 minutes of the day, कुछ बच्चा कहेगा सर, बहुत busy है, दोनों गुर्प की तैयारी करनी है, मैं 15 मिनट नहीं निकाल सकता, मत निकाल भाई, मेरा personal कुछ नहीं जा रहा, निकालेगा तो भी आपका फायदा है, नहीं निकालोगे, तो भी आपका ही नुकसान है, मुझे इससे कोई ज्यादा खास फरक पड़ेगा नहीं, मेरे को जो अपनी fees चाहिए थी, वो आप already दे चुके है, जो कि मैं already further invest कर चुका हूँ, अब आपने देखो, जो आपने invest किया है, क्या आपको उसका return कितना चाहिए, हाया ना, अब तो आपने अपना ROI निकालना है, मैं तो अपना ROI निकाल चुका हूँ, क्या हमारा ROI सिर्फ financial terms में होता है, आपको पता है, इस बार एक face-to-face batch में पूने में भी लेने वाला हूँ, देखा है, चाहिए वहाँ पे 5 बच्चे आए क्या लगता है, नहीं सर, financially viable नहीं है, yes or no, yes, definitely पढ़ाना चाहिए, क्योंकि ये मेरा क्या है बेटा, ये मेरा क्या है, प्रोफेशन है, ये मेरा काम है, ये मेरा कर्म है, तो मुझे करना ही चाहिए, चाहिए मेरे सामने एक बच्चा बैठा हो, चाहिए एक हजार बैठा हो फ मेरे मोबाइल में वो, रिशब, हो क्या, मेरे मोबाइल में आज एक मैने वीडियो बनाई है, it's 3 और 4 मिनिट वीडियो, प्लीज आइटी टीम के साथ शेर कीजेगा, बीच में जैसे उनके पास आजए, जब वो प्ले कर पाएं, तो मुझे बताना तब मैं प्ले करवाता ह हांजी, स्क्रीन लेकर आईएगा प्लीज, तो नोट्स बनाएं सभी स्टूडिंट ने, जो नोट्स मैंने आपको दिये थे, चलो फिर आज की क्लास 5-7 मिनट लेट स्टाट करते हैं, जो नोट्स मैंने आप लोगों को दे रखे हैं, कितने बच्चों ने अपनी नोट्ब आपकी राइटिंग ना समझारी मिरको, क्या लिख के दिया है आपने ये, तो कहां थे इससे पहले, मैं बताता आपको, हाँ जी, कितने बच्चों ने बना लिया, कुछ तो ऐसे हाथ उठा लियोंगे, क्यों नहीं बनाया तुने, क्यों नहीं बनाया, हैं, बेटा देखो, ध्यान रखो एक बात, या तो गुड मोनिंग बोलो मत, या एक बार अगर आपने पर्सनली गुड मोनिंग बोल दिया, तो गुड आफ्टरून में डेली बोलूँगा, समझे मेरी बात, मतलब अब तुम मेरे जिगरी स्टुडेंट में आ चुके हो, चाहे तुम आके पर्सनली बात करवाते क्यों नहीं हो, क्या हुआ, उपर आओ, टक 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 टक, ये दो मिनट अटाइस सेकिंड की जो वीडियो है न, ये वाली वीडियो है, ठीक है, नोट्स बनाए किसी ने, ठीक है बेटा, क्लास जब खतम हो जाएगी, एक बर क्विकली दिखा देन मैं आपके नोट्स देख लूँगा, कि आप सही तरीके से जा रहे है नहीं जा रहे हो, कौन-कौन अपनी फोटो लेकर आएगा यहां पर, भाई, ओल इंडिया रैंकर के बैनर पर कौन-कौन अपनी फोटो लेकर आएगा, बेटा, मैं शकले देख रहा हूं, ध्यान रखन फिर उसे आप से मैनत करवाँगा आप लोगों की, चलो जी, बहुत बढ़िया, तालिया आप लोगों के लिए, मतलब दो बैनर बनेंगे कि इस तरह का भी बनेगा आपका, सर बैनर बैनर छोड़ो बस आप हमी पैसे दे देना, सही बात है, क्या कहा है, हमें फोटो चीए, क्या बात है, यह हमारे पास स्टूडेंटे सारे, जो आप ही की तरह फेस टू फेस या गूगल ड्राइब पेंड ड्राइव लाइव में थे, और यूट्यूब और गूगल ड्राइव और अपना लाइव वाले बच्चों को भी, गूड मॉनिंग, ठीक है, आपको भी कोशिश करने है कॉमल, बिल्कुल, आप जरूर करेंगे, गूड मॉनिंग, ओडियो तो चाहिए, बिना ओडियो के तो वीडियो खराब है, पताओ कैसे करना है, एक काम करो, अच्छा लैप्टॉप से चलेगी, ठीक है, एक काम करो फि इस नंबर पर शेर करो ये, बहुत ही मोटिवेटिंग विडियो है यार, ठीक है, अब आपन ब्रेक में करेंगे इसको, क्योंकि अभी पढ़ाना है, शेर कर देना, चलो जी, स्टार्ट करते हैं, अंजी, लाइव वालो तयारो, are you all ready for the class? येस सर, चल ये जी, सबसे पहला कंसेप्ट आपने देखा था, देखो, ये बुक है न, ड्राफ्ट है, मैंने आपको ड्राफ्ट वर्जन वन दिया हुआ है टेलिग्राम पे, तो आपको ऐसा लग सकता है कि रोज क्लास में बुक चेंज हो रही है, तो ये अभी फाइनल नहीं है भी, अभी तो मिलेगी बेटा, अगली क्लास से पहले, कल के बाद जो क्लास होईगी न, उससे पहले आप सबको बुक्स मिल जाएंगे आपके हाथ में, उससे पहले, लो जी, ध्यान से देखेंगे एक बर, आपने meaning and definition of auditing बढ़ा था, मैं repeat कर रहा हूँ सब कुछ एक बार, ठीक है, तो क् when such an examination is conducted with a view to express an opinion, बिटा ये पैरार, learn करना है, read करना है, ये read करना है, तो सबने क्या करना है, आर, mark कर लेना है, यहाँ पर कि भहिया, ये हमें सिर्फ और सिर्फ, read करना है, जी, mark क्या है, अगर नहीं किया है, आपने print नहीं निकाला है, मान लिजे, कुछ बच्चे होंगे, क्यों निकाले, तो अपनी notebook में लिख लो, हाँ, जैसे इन बच्चों ने print निकाल रखे हैं, तो this is very good, लो जी, आगे, analysis आपको नहीं करना, ये बाद में देखेंगे, फाल्तु के concept, फिर मैंने आपको यहाँ पर line लगवा के concept main करवाया था, क्या, the auditor conducting audit should take care to ensure that the financial statement would not mislead, इ accounts have been drawn up with reference to entries in the books of account, और entry क्या थी, supported by sufficient and appropriate audit, evidences, none of the entries in the books of account have been omitted, the information is clear and unambiguous, the financial statement are properly described, classified, याद है, और true and fair view, यहाँ तक हमने क्या था, फिर दो जनरल लाइन ने हमने रिड़ की थी, auditing provide assurance, is basic nature line in providing assurance to users, that is providing confidence to user of the financial statement, such an assurance lend credibility to financial statement, audited financial statement provide confidence to user that financial statement reflected in financial statement can be relied upon, यहाँ तक ना, आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही question याद करना है अभी तक, जो कि मैंने ये 5 से 6 point आपको करवाए है, तो आप चाहें तो यहाँ पर क्या लिख सकते है, question number one, ठीक है जी, यहाँ तक किसी को कोई doubt, नहीं मैं भी मेरे को भी तो बताओ क्या चल रहे है, हाँ मुझे भी तो बताओ, देखो एक और चीज़ सुनो अब ये बड़ा ये बड़िया था बहुत, अब एक और चीज़ सुनो, गाली उतनी तेज़ दो जितनी आप तक ही रह जाए, अगर मेरे तक आ गई, तो मैंने म पकड़ लिया तो चोरी कैसे हुई, तुम कुछ भी करो, यहां तक आब आज नहीं आने चाहिए, मानते हो बेटा, यहां तक आ गई, तो दोनों कोलर से पकड़ूँगा और उपर से नीचे फेग दूँगा, ध्यान रखना, ये चीज, ध्यान रखना, गाली देने का अधि अरे यार, सर ने सुन ली, मुझे पता ही नहीं किसने क्या बोला है, लेकिन इंजोए करो, ठीक है, जर आप डाट भी देते हो, फुचकार भी लेते हो, यही तो कला है भाई, सही बात है न, लो जी, अब देखेगा, ओडिट टीम और उसका फ्लो, आस तो बच गया भाई, ओडिट, यार, चार सो बच्चे समालना मज़ा, क्या क्या, पहले बच्चा कबूतर उडाता था, उसका मैंने कबूतर उडाया है, यहां पर फिर, लो जी, ओडिट टीम और फ्लो, बेटा, रियल लाइफ में, यह सिर्फ नॉलिज के लिए है, तो आप यहां पर जीके है, देखेगा, सबसे पहले न, एक क्लाइंट, जैसे कि रिलाइंस इंडस्टी, वो तीन सीए फर्म को अप्रोच करेगा, जैसे कि एक्जामपल के तोर पे, प्री डबल्यूसी को, उसके अलावा, इन वाई को, उसके अलावा, डिलोइट को, कि भाई साब, हमें हमारा स्ट करना है, आप हमें अपना क्या बना के दो, प्रपोजल बना के दो, तो हम उसके बिजनेस के हिसाब से, CA firm एक प्रपोजल बनाएगी, कि भाई साब ये प्रपोजल है, इतने घंटे हमें आपका ओडिट करने में लगेंगे, हमारे इतने टीम मेंबर्स लगने वाले हैं, हम आप से इतना audit fees charge करेंगे, फिर उसके साथ terms and condition होती है, कि भाईया, आप इतने टाइम का में data available करवाद होगे, जैसे होता है न, right to access, उसमें किसी तरह का कोई disturbance नहीं चाहिए, आप अपनी एक fees दोगें उनको, ऐसे KPMG भी fees देगी, EY भी fees देगा, Deloitte भी, अब आप एक बा इसको देखेगा वो, उसने देखा यार, X firm मेरे को कम fees में काम करके दे रही है, और यह तो statutory compliance है, विकफोर कोई भी हो सब बराबर है, तो उसको वो काम देदेगा, या उसके अपने relationship भी होते हैं या उसके इसाप से काम दिया जाएगा, तो सबसे पहले real life में एक क्लाइंट का प्रपोजल, वही क्लाइंट प्रपोजल बन गया, साथ ही साथ हर C Firm में एक टीम होती है, रिस्क को जो assess करती है, प्रपोजल एसेप्ट हो गया, सामने वाला बंदा कह रहा है, ठीक है जी मैं आपको अपना काम देने के लिए तयार हूँ, जैसे बेटा आप, आपका वो करने के लिए तो तयार हूँ, मैंने प्रपोजल दो दिया था, लेकिन मैं आपका काम करूं या ना करूं, इसके लिए I need two to three days, yes or no, या ये बोले ठीक है, आपने मेरे को काम दिया, मैं करने के लिए तयार हूँ, ऐसा होगा क्या, ये कहेगा, जी मुझे कुछ समय दो, मैं क एक बात बोलके गया था, सर की स्टोरीज को बहुत ध्यान से, सुनना तो ध्यान से सुनना ही सारी बाते, क्योंकि ये याद रहती हैं स्टोरीज, कंटेंट आप भूल जाओगे, लेकिन स्टोरीज याद रहेंगे आपको, तो लविश क्या करने वाले हैं, अपनी रिस्क ट किया जाता है, समाझ आ रहें बात, बैकग्राउंड डिटेल में चेक किया जाएगा, उसका बिजनेस चेक किया जाएगा, लास्ट ओडिटर की क्या ओडिट रिपोर्ट है, वो देखी जाएगी, क्या उसका टॉर्म पूरा हो गया, इसलिए हमें बुलाया जा रहा है, या before term completion वो resign करके जा रहा है या उसे removal क्या जा रहा है बहुत सारी चीज़े होती है इसे हम बोलते हैं secretarial compliance क्या बोलते है ये पहले ensure किया जाएगा और एक report आएगी risk team से कि भईया आप हमारी side से audit accept इसके अंदर companies act की requirement भी आ जाएगी ये हमारा पहला step होता है समझाया यहाँ तो audit start ही नहीं हुआ हुआ क्या ये तो background में चल रहा है सब yes or no अब partner के पास team से आ गया you can accept the audit proposal मेरा already accept हो चुका है उसके बाद मैं क्या करूँगा मैं सामने बाले को बोलूँगा भईया we are ready to accept your engagement क्लाइंट वो काईगा ठीक है भाई साब आप क्या कर लेते हैं मन दोनों एक क्या कर लेते हैं एग्रिमेंट कर लेते हैं तो जैसे ही आप acceptance of audit करते हो ना यहाँ पर missing है अब साथ ही साथ उसके साथ क्या करते हो एक एग्रिमेंट करते हो तो सही बच्चे लिख लेंगे इसके साइड में एग्रिमेंट क्या हम भाईया आपके साथ क्या करेंगे एक एग्रिमेंट करेंगे कि अग्रिमेंट कैसे बनेगा उसका पूरा एक स्टेंडर है हमारा एसे नंबर 210 अब क्या होगा अब आप सोचे क्या होगा क्लाइन के साथ क्या पूरी सेना को ले के पूच जाओं क्लाइंट प्लेस पे नहीं सबसे पहले क्या किया जाएगा पार्टनर लेवल पे और जो मानलो उस client पे partner क्या करता है, generally एक manager या senior manager को assign करता है, कि भाई, मैं तो मेरे 10 client है, मैं 10 के 10 तो नहीं देख सकता, execution मैं थोड़ी ना कर सकता हूँ, तो मानलो मेरे team के दो senior बंदे हैं, तरुन और दीपक, मैं बोलता हूँ, तरुन और दीपक, आओ मेरे साथ चलो, client place पे चलके meeting करते हैं, Alliance के साथ क्या करते हैं, meeting करते हैं, हम वहाँ जाएंगे, हम client के साथ बैठेंगे, अच्छा जी बताओ, हमारा reporting objective क्या है, आप कब तक अपना audit complete करवाना चाह रहे हो, कब-कब आप हमें कौन-कौन से evidences प्रोवाइड करोगे, तो एक healthy discussion चल रहा है, किसके साथ, client का और audit team का, yes agreement कर लेंगे, समझा यहां तक बाद, मैंने महाँ पर document कर लिया, अब मैं वापस अपने office में आऊँगा, इसे बोलते हैं, meeting with management, इस वाले step को, इसको पूरा document किया जाएगा, एक work paper बनेगा, एक document बनेगा, क्या यह document बनाना जरूरी है, यह verbal रखें, यार जरूरी है, वहाँ पर मैं सिर्फ दो लोगों को लेकर गया था, या 400 लोगों को लेकर गया था, मानलो मेरी टीम में 400 लोग हैं, जो उस client को करेंगे, reliance को, अब मैं वहाँ से आ गया हूँ, और अब मैं अपने team को बोल रहा हूँ, you are my team, कि भाया, I am the partner, can I execute the work, can I execute the client work, no, I cannot execute, because मेरे प I have to execute the work, आप लोगों को audit करना है, तो आप लोगों को वहाँ पर भेज़ दू ऐसे ही, या पहले देखू कि उस client के हिसाब से, मेरे पास जो team है, क्या वो capable है, क्या वो competent है, क्या उनका proper trainings दी गई है या नहीं, yes or no, तो मैं क्या करूँगा, अपनी team में से relevant persons को क्या कर लूँ कर लूँगा, identify कर लूँगा, एक और case हो सकता है, कि मेरी team में उस client के हिसाब के बंदर ही ना हो सकता है, क्या, हमारे पास client आ गया telecommunication, ठीक है, pharma आ गया मालो, बट मेरी team को experience है, पूरा communication का, तो क्या काम कर पाएंगे, क्या, तो ऐसे case में client accept करने से पहले, मुझे relevant person को क्या करना पड़ेगा, hire करना पड़ेगा, या अपनी team को training देनी पड़ेगी, समझ रहे हो, flow, हाँ जी, मेरे पाट team है, relevant team मैंने identify कर ली, भेजने से पहले मैं उने training वगेरा दूँगा, और अब एक और काम करूँगा, हम तीन लोग गए थे हमाँ पर, हमें सब आप पूरा brief दे क्या हुआ आपके साथ, आपने क्या discuss किया, since I am the partner and these two are experience team members, हम आपको हमारा experience भी share करेंगे, कि देखो बिटा, जब आप फार्मा पे जाते हो, तो ये सबसे main risk है, हाँ या ना, इनका ध्यान रखना आप लोग, इस तरह के client पे generally companies x, y, z, ये तीन तरीके से fraud करती है, you have to take care of this तो मैं basically आपको क्या कर रहा हूँ, जो मेरी team है, उसको कुछ भी execution से पहले, even planning से पहले, एक meeting कर रहा हूँ, और वहाँ पे आपको सारी चीजे, detail में बता रहा हूँ, समझा रहा है, इस meeting को बोलते है, team planning event, TPE meeting, क्या बोलते हैं वेटा, team planning event, क्या इसको document करना जरूरी है, क्य हमारी internal meeting है, तो क्या मैं यह भूल जाऊंगे, मैंने internal meeting में क्या-क्या discuss किया था, तो we have to document this or not, we have to document this, पेटा, this is a step of our audit, आप इसे miss नहीं कर सकते, कल को कोई बोलेगा, आपकी team ने audit किया, क्या capable थी, मैंने का हाँ थी, प्रूव करो, कैसे प्रूव करूँगा, तो मेरा एक task किये भी रहेगा ना, मैंने इनको सला दी थी, guidance दी ट्रेनिंग दी थी, तो वो मैंने documenting नहीं की, तो मैं कैसे प्रूव करूँगा, समझा रही है बात, तो we have to document, the work paper name will be TPE, team planning event, इसे real life में बनता है यह work paper, बट आपके syllabus में नहीं है, लेकिन अगर मैं initial phase चीजे छोड़ता अब मैं आपको जितना बता रहा हूँ, आप जितना करोगे ना, मैं ज्यादा बता रहा हूँ, आपके फ़र्म में कम हो सकता है, ज्यादा नहीं होगा, तो एक work paper कौन सा बनता है बेटा, team planning event, planning meeting with team, work paper का नाम क्या है, सरी work paper, work paper क्या करते हो आप, मन में आता है कभी, बेटा किसी काम को, अपने notes बनाना, उसे क्या बोलते है, work paper, बई मेरे paper हैं ये, मेरे काम के paper है, ये, मेरा documentation है ये, तो team planning event, आप लिख सकते हो इसके साइड में, planning meeting with client, इसको क्या बोलते है, TPE meeting, इसका work paper भी बनाया जाएगा, clear, कोई doubt यहां पर, अब आपने अपनी team को तयार कर दिया, अब वो लोग दोड़ कर जाएंगे कहां पर, client place पर, और अब वो क्या करेंगे, किसी एक step को उठा लेंगे, example, purchase और उसका audit स्टार्ट करेंगे, सबसे पहला number step, process understanding, risk understanding और control, इस step को क्या बोलते हो आप, walk through, ठीक है seven, eight and nine is covered under, walk through, उसके बाद क्या करोगे, control testing और उसके बाद क्या करोगे, और पूरी testing के बाद हम क्या बना के देंगे, report और conclusion frame करके देंगे, अब एक तीसरा point आगे है, नया point आपके लिए, what is this qrm, देखेगा, आज अगर मान लो, एक गाड़ी बन गई, तयार हो गई बनके manufacturing में, क्या वो तुरंत रोड पे आ जाती है, उसका quality check होता है, yes or no, ऐसे ही मैं मान लीजे partner हूँ KPMG के अंदर, मुझे engagement दे दिया Reliance Industries, कि कपिल वाई साब, आप Reliance का पूरा take care करोगे, and you have to sign the audit report, who? कपिल गोएल, on the behalf of KPMG, मैंने का ठीक है जी, हम करेंगे sign, मैं गया Reliance, मै अंदर किये, जैसे management ने बोला, वैसे, वैसे मैंने कर दिया, और audit report बना के sign कर दिया, कल को अगर ये fraud पकड़ा जाता है, पिटा, किस को penalty लगेगी, सबसे पहले तो कपिल गोएल को उल्टा लठका दिया जाएगा, जेल के अंदर, मानते हो, हम तो खुशी-खुशी लठके कियों, 50 करोड, 100 करोड अंदर है, लटका लो जितना लटकान है, फासी की सजा तो है ही नहीं, आया ना, दूसरी penalty किसको लगेगी, firm, KPMG, आया ना, लगेगी ना, और तीसरी, जिसने दिये, उसको भी लगेगी, और इसे नाम किस-किस का खराब होगा, मेरा firm का company का, और, न कोई audit कर सकते हैं, तो हम किसके बच्चे हैं, इसलिए मैं कहता हूँ, हमारा second father को ने, ICI, क्योंकि उसी की तो रोजी रोटी है, आज ये महंगा सूट, महंगी घड़ी, महंगी shirt पहन के खड़े हैं, किसकी बदोलत, ICI, क्योंकि ICI ने हमें इतना capable बनाया है, कि हमारे अलाव और जिनोंने मुझे power दिये sign करने की, किसने, उसका भी नाम खराब होगा, yes or no, इतना ही नहीं, अगर listed company का कोई fraud होता है, जो कि मैंने किया मान लो, तो उससे company के साथ साथ देश का नाम भी खराब होगा, मानते हो क्या, लाखों लोगों का पैसा waste होगा, yes or no, तो country का नाम भ की firm है, कोन है मेरी firm? KPMG, वो कहेगी कपिल बाबू, आप sign करने से पहले, क्योंकि sign कर दिया तो बात खतम, फिर तो काम खतम, sign करने से पहले, हम आपके काम को review करेंगे, मतलब partner का काम भी कोई ना कोई, कि आपने जो audit किया है, वो हमारी firm की policy, KPMG की policy वेटा कहां लिखी methodologies, कि आपने हमारा ये काम, ये audit हमारी firm की policy के हिसाब से किया या नहीं किया, हम चेक करेंगे, एस इसर सब partner का करेंगी, नहीं भाईया, मेरे 10 client है, कोई भी randomly दो उठा लेंगे, हाया ना, तो 100% तो वो भी नहीं करेंगे, लेकिन sample basis पे तो quality चेक करेंगे, तो KPMG भी बेटा क्या करता है, quality चेक करता है, इतना ही नहीं, ICI कहती है, भाईया, हमें भी रिस्क है तुमारे काम में, हम भी तुमारा काम review करेंगे, लेकिन वो individual partner को नहीं बोलता, वो किसको बोलता है, firm को, कि मेरे लिए तो तु है, कपिल से मेरे को कोई लेना देना, मेरे लिए तो KPMG is the main thing, right, तो मैं KPMG का review करूँगा, तो ICI क्या करेगा, KPMG के 2-3 client उठा लेगा, तो मैं तुमारे 2-3 client उठाऊँगा, और देखूँगा, उस client का audit सही तरीके से हुआया, इसे बोलते है, peer review, क्या बोलते है, जिसमें ICI क्या करता है, एक दूसरी CA firm को हमारे यां भेज देता है, कि तुम इनका review करो, Central Government कहती है, भाईया, हमें भी risk है, तुम देश का नाम खराब कर सकते हो, तो Narendra Modi कहते हैं, मैं भी check करूँगा, कि तुम अपना audit सही तरीक, और वो audit नहीं, वो तो सारा ही काम cover करते हैं, कि तुम अपना काम सही तरीके से कर रहे हो, या, उसे बोलते है quality review, सर, firm वाला भी quality review, और देश वाला भी क्यों नाम से भी नहीं हो सकते, एक quality review by firm, और एक quality review by central government, हाई या ना, सर, क्या government भी KPMG को target करती है, ना, ICAI, बच्चे समझदार है, उसके लिए responsible party कोन है, तो वो कहती है, देख मेरे लिए firm नहीं है, मैं ICAI की सारी firm मेरे लिए बराबर है, तो मैं उल्टा भी चल सकती हूँ, उल्टा जैसे अदानी में दिक्कत आई, आई या नहीं आई, अदानी में दिक्कत आई, वो कह रही है, मैं काम करती हूँ, देखती हूँ, अदानी के ओडिटर को ने, उसने ओडिटर को नहीं पकड़ा, उसने किसको पकड़ा, company को, अदानी को, उसने देखा अदानी को ओडिटर को ने, अच्छा, Deloitte, Deloitte का review करो, समझ आ रहा है, Reliance के auditor को ने, अच्छा, X, इनका auditor करो, इनका review करो, basically, तो समझ आया, तो बहुत सारे आखरी में क्या होते हैं, review होते हैं, इसी लिए बोला जाता है, कि जो auditing profile है, वो बहुती high risk की job है, बहुती ज़्यादा high risk की profile में हम लोग काम कर रहे होते हैं, क्योंकि मैं बता दूँ आपको, कि unintentionally भी अगर हमने major चीज़ छोड़ दिना, तो भी हम हत्कडियों में बन जाएंगे, ये चीज़ आपको याद रखनी है, तो you guys, you guys feel, कि आप कितना responsible काम करने वाले हो, आने वाले टाइम में, ये कोई हलवा नहीं है, जो आप CA course कर रहे हो, बट आपको शाहिद इसका value या इसके काम के बारे में शाहिद आपको बहुत लोगों की जान बचाएगा, और एक गलत decision बहुत लोगों की जान, ध्यान रखना, ये murder होगा अगर आप गलत साइन करते हो, ये इतना बड़ा blender करते हो, अपनी life के चाहिए 15 साल के बाद, भया आप सोचो कि यार कोई 50 करोर दे रहा है, गलत काम कर लेते हैं, वो गल आपको news market में देखने को मिल जाएगी, तो ये flow समझाया, रियल लाइफ का, इसी के साथ मैंने team की एक photo भी डाली है, कि team कैसी दिखती है generally, देखे जी, generally एक आपकी team में कोन होते हैं, partner, वो अपना काम किनको assign करते हैं, like senior manager, अब senior manager भी खुद नहीं करेगा, तो वो क्या रख जा, black वली manager हो गई, क्यों, क्योंकि मो टे हो चुके है, न, खा, खा के, ठीक है, फिर इसके बाद दो assistant manager होते हैं, यह मानलो एक assistant manager हो गया, उसके बाद senior होते हैं, जो C.A. बन चुके है, यह मानलो senior हो गए, फिर उसके बाद दो choose de होते हैं, जो सिर्फ खाने पिने का काम, य था nggak तो इस तरह से काम को कर थी के सब‌सक्राइब पर triggered यह तक समझाए यह लिखाई only for general knowledge, not for your ajuda, not for your exam. आगे आज़यो. आज आज हम हमारा पहला standard स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि हैár USA number 200. ज़यसे आप अकाउंटिंग standard पढ़ते हो, ऐसे हम auditing standard पढ़ रहे हैं, आज हमारा पहला standard स्टार्ट हो रहा है, जिसका नाम है SA number 200, ये से नंबर आप कोशिच किजेगा एक चार्ट बनाकर दिवार पे चिपका दो पहले दिन आज ही बिना समझेगे लिस्ट ओफ स्टेंडर्ड की आप चाहो तो मैं पीडियो शीर कर दूंगा उसका प्रिंट आउट निकाल के दिवार पे चिपका देना पहला स्टेंडर्ड ह आज से 200 जिसका नाम क्या है पढ़िएगा मेरे साथ ओवरोल ओब्जेक्टिव ओफ दी इंडिपेंडेंट ओडिटर रुख जाहिएगा यहीं पर ऐसे 200 के अंदर पहला कंसेप्ट है भाई बैठो ना तुम पाउं ठक जाएंगे वो मेरा काम है खड़े होने का ऐसे 200 का क्य पहला क्या बोल रहा है कि ओडिटर का ओवरोल ओब्जेक्टिव एंड क्या कहता है कंड़क्ट दी ओडिट इन अकोर्डेंस विद ऐसे तो आपको दो चीजे बिल्कुल किलिए रोगई सर ऐसे 200 में सिर्फ दो बाते करनी है पहला मेरा अब्जेक्टिव क्या है आया ना स्टैंडर्स औडिटींग के हिसाथ से मैं छोड सकता हूं कि या स्टैंडर्स और अअडिटिंग को नहीं छोड सकते सर्व फोलो करना पड़ेगा ऑपिश्नल है में 사घ्या सर्पकॉर्ण करना पड़ेगा तो दो बाते करेगा नंबर वान overall objective of the independent auditor and conduct the audit in accordance with essays बात समझाई पहले हम पहला आप देखिए standard को ना question answer form में कर सकते हैं मैंने आपके लिए सबसे पहले लिखा हुआ है five या six concept objective, scope, aspects, reasonable assurance, inherent limitation और auditor requirement मैंने क्या क्या 6 concept पढ़ेंगे हम इस standard में 6 आपके सामने रख दिये तो आप question answer form में भी कर सकते हैं ठीक है question number two answer question number three answer जैसे आपको सही लगे है पहला question हम आपके लिए कर रहे है number one overall objective of the independent auditor कि उसका objective क्या है बहुत धीरे धीरे चलेंगे ठीक है क्योंकि यहां पे ना audit का core चुपा हुआ है मैं आपके लिए line पढ़ता हूँ sir standard को quote करना जरूरी एक्जाम में इंटर लेवल पे जरूरी नहीं है बट मेरी आपसे कोशिश रहेगी कि आप जब भी अपना answer लिखें standard का नाम और number दोनों आप quote कीजिए गलत नहीं करना सही याद है तो कीजिए नहीं तो simple लिखना है as per standards on auditing issued by the ICAI गलत number कभी भी आपने quote नहीं करना तो क्या कहता है overall objective कहां दिया हुआ है ऐसे 200 में दिया है ऐसे 200 में सबसे पहले auditor का objective दिया गया है एक auditor का क्या objective है क्या objective हो सकता है एक auditor का इधर देखकर बात कीजिएगा प्लीज लाई वाले आप भी बताइएगा financial statement को check करना evidences को obtain करना पहले आप ऐसे बोलो evidences को obtain करना उन evidences को evaluate करना और evaluation करने के बाद एक opinion देना यह objective है ultimate objective तो यही है opinion किसमें दोगे वरबली है रिपोर्ट में तो वो opinion आपने रिपोर्ट में डालके देनी है तो दुबारा मेरे साथ repeat करेंगे बच्ची ने बिल्कुल यह शुरुबात किया क्या बोलते हैं सबसे पहले कि financial statement को देखना उसके evidences को obtain करना item के उन evidences को evaluate करना और evaluate करने के बाद एक opinion देना opinion कहां दोगे रिपोर्ट में देंगे ठीक है जी अब आप एक मुझे बात बताईए जो opinion हम देते हैं क्या वह true and correct बोल सकता हूं नो सर क्यों नहीं बोल सकते हैं यह बकरी बजार नहीं बनेगा यहां पर क्यों नहीं दे सकते एक है ना कोई बच्चा मेरे लिए सिनॉप्सिस बनाएगा जो आंसर आ रहे हैं ठीक है कोन बनाएगा सिनॉप्सिस बनाओगे जो मैं बोलू रिपीट बस वह आपने एक वर्ड लिखना है ठीक है पीछे लिखना अपनी नोटक के क्यों नहीं हां तो इन्हों ने बोला सर हम true and correct नहीं और रिपीट नहीं जब मैं 100% चेकी नहीं कर रहा तो मैं कैसे बोल दो सब कुछ सही है तुमें समझ आ रहा है हां तो फिर अटेम्ट कर दो तुम भी ठीक है तुमने फॉम बरवा देना है मैंने तुम्हारा क्योंकि जितनी गोर से तुम सुन रहे हो कोई नहीं सुन रहा यह बिलकुल ऐसे तो आप मुझे बताओ तो आपने पहले बोला कि हम 100% चेकिंग हाँ जी सेकिंड बताईएगा हाँ बेटा आपकी ना पहली लाइन बहुत अच्छी थी कि ओडिटर से भी तो गलती हो सकती है आया ना बैइ मैं भी तो इनसान हूं हो सकता है मुझसे ही कोई गलती हो जाए तो ओडिटर के ओडिट प्रोसीजर गलत हो सकते है नंबर बन कि किसी काम को किसी तरीके से चेक करना है वाट मैं उस तरीके से तो रॉंग ओडिट प्रोसीजर लिग बेटा बेटा तुम ऐसे से पॉइंट बताओ गया भी जो आपकी बुक में नहीं है और जो की सही है क्या इन्हों ने जो पॉइंट दिया वो सही है मैं सेंप्लिंग गलत तरीके से निकाल कर दूं मैं सेंपल गलत तरीके से चेक कर दूं कंट्रोल क्लाइंट के बेकार है लेकिन मुझे लग रहा है सही है तो उससे पूरा ओडिट खराब हो जाएगा एस और नो तो यहार आपसल्यूट्ली राइट हां जी कि टाइम पीजमेंट की तरफ से भी तो मिस्टेक्स हो सकती है फ्रोड हो सकते है तो फ्रोड बाए मैनेजमेंट ठीक है और बताएगे कि नहीं तो मैं यही तो पूछ रहा हूँ क्यों नहीं उसके और क्या रीजन हो सकते हैं जी पीछे से कोई लास्ट में से कोई कुछ बताना चाहेगा इस साइड़ से भी ये बच्चे अनटेंडड नी रहने चाहिए मेरे हां जी आप कुछ बताना चाहोगे नहीं सर हमें प्रोजेक्टर देखने तो हमें परिशान ना करूँ हमने हमारी कोफी सामने रख्यों यह टांगो से टांगे म हाजी बिटा और कोई आ शामपल देना चाहोंगे मुझे एक माइक लेया आदिशब माइक लिएन प्रेंद यौप नहीं दे सकते यह लिए पॉल रहा हूं यह पूल रहा हूं फैनेशन स्टेट्मेंट सबस्क्राइब नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बताएगा हां जी बताएगा हां जी बेटा बताओ कि मिस्टेक और मिस्टेटमेंट्स तो होई सकते हैं एनी अधर एक्जाम्पल विच इस डिफरेंट येस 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 प्लीज से इटिन माइक या बुक से रिट करके बता रहे हो बेटा कोई बात नहीं ग्रेट बोली अपना अंसर बोलिए प्लीज अजम संस पर बनाए जाते हैं येस और नो और तो आउट्पूट है अज फाइनेशल्स अब पूरा बोलो फाइनेशल्स अजमिशन्स पर बनाए जाते हैं येस और नो येस बीटा होग बहुत सारे गए जाता है ये जाते हैं तो क्या वह फैक्टोल डेटा होता है नहीं वह कैसा डेटा होता है जजमेंटल तो यह आपका पॉइंट बहुत अच्छा था तो जो भी सिनाप्सिस बना रहा है फ्लीज फ्लीज एक बात लिखेगा जजमेंट और आपने क्या बोला था अजम्शन्स एनिएधर पॉइंट कुछ बताना चाहेंगे आप लोग हाँ जी बेटा बताओ थीक है यह तो उसी के हम रिजन आइडेंटिफाइ कर रहे हैं प्लीज बताइए इन्वेस्टिकेशन नहीं कर रहे हैं अब आप यह पूछ सकते इन्वेस्टिकेशन इस पर भी हम डिसकस करेंगे यहां से कोई कुछ बताना जाएगा ओडिटर तो डेफिनेटली इंडिपेंडेंट है अगर वो इंडिपेंडेंट ही नहीं है तो फिर ओडिटर कैसे बनेगा अंजी आप बताओ पहले यह तो हम चेक करेंगे ना मैं आप से पूछ रहा हूं आप यह क्यों नहीं बोल पा रहे हो कि फाइनेशल करेक्ट है Yeah, absolutely right कहां से लाते होगी पॉइंट great, we are believing कि जो information provided by management है The information given by management है इस और रेक्ट अप हम believe कर रहे हैंन अं believe कर रहे हैं नहीं कर रहे है कि management नहीं जो मुझे invoices दिये है यह वो invoice क्या वो invoice किया वह invoice जब मेरे हाथ महं आया तो what I believe, आपके बहुत अच्छा point बोला यार, जब management ने का जी ये एक invoice है जो आपने sample निकाला है, लीजे, check कर लीजे, जब management मुझे वो invoice दे रही है, what I believe, please tell me, this invoice is valid, this invoice is original, हाया न, क्या ये नकली invoice हो सकता है, PDF में बनाया हुआ, हो सकता है, नहीं हो सकता है, but I believe this is true, sir, आप check क्यों नहीं करने, do you feel कि मैं auditor, एक सी ये, इस चीज में, नहीं नहीं, सब कुछ मैं कर भी नहीं सकता, चाह कर भी नहीं कर सकता, do you feel हम बता देंगे, जाली invoice है, क्या हमारे पास उतनी expertise है, नहीं, तो ये आपका बहुत अच्छा point था, हाँ जी, कोई और कोई कुछ बत पास है, चारो ही मिल गए, हाँ या ना, और बताइए, हाँ बेटा, नहीं, अगर fraud company ने कर रखे हमारी credibility कैसे खराब होगी, जिस चीज के बारे मुझे पता ही नहीं, मैं तो अपने 100% effort लगा रहा हूं, तो मेरी credibility की ऊपर कोई सवाल नहीं है, लेकिन मैं correct नहीं बोल सकता, क हाँ जी कोई और live वाला कोई please बताए, हाँ जी, live student please कुछ बताइएगा, incomplete information, शाहिल ने बिल्कुल सही बोला है, आपने कहा मुझे purchase का data दो, client ने का ये लो, that is incomplete, आप कैसे check कर लोगे वो correct है, तो ये भी बहुत अच्छा example है, और कोई example आपकी side से, जिनका खाने पर ही focus है, हाँ जी, पिटा, बताओ point बताओ, इनको माइक दीजे please एक बार, इनको माइक दीजे please एक बार, तुम वहाँ पहुच गए, तो उनको कुछ बोलना नहीं था जब तुम वहाँ तक गए, तुम कहें गुली-गुली करके आयो फिर, विल्कुल पीछे चलाए, सर, सोफ्ट्वेर और टेकनिकल फोल्ट बेठा में कोई बाद बता, यूट्यूग की वीडियो में मैं क्या टेकनिकल फोल्ट करूँगा, आप दुवारा open करके close करके देख लो, हाँ जी, point repeat कीजे please, तुम्हें एक्जांपल दे रहे हो, ठीक है, हाँ जी, बताओ, सुनिएगा कितने point यह बता रहे है, तीन नंबर का question आता है, आपके paper में तीन या चार नंबर का, प्लीज बताइएगा, 100% checking, not possible, so that's why we do sampling, पैला होगे, wrong audit procedures लगा दी हमने ठीक है, time and cost और, fraud by management, financial estimate और assumption based बनते हैं, 5, judgment, ठीक है, उसी में cover हो जाता है, बते point, not doing investigation, we are not doing investigation 6, fraud by employees, fraud by employees 7, leaving information given, leaving information given where management is correct and true, incomplete information, 9, 9 point आपने दी है, तालिया बजाएँगे सब इस्टों, these are the minimum 9 example, because of that we cannot give true and correct, true and, that's why, हम कौन सा opinion देते हैं, true and fair, इसका मतलब यह है, कि इन सब document को check करने के बाद, मुझे 100% satisfaction कभी भी नहीं मिल रहा, नहीं मिल रहा ना, तभी तो मैं true and correct नहीं दे रहा, तब technical word में आपके लिए introduce करता हूँ, आप बोलते हो हम 100% true and correct नहीं बोल सकते, इसको बोलते हैं absolute, सुना होगा आपने, कि भाई, इसी लिए हम absolute assurance नहीं ले पाएंगे, मानते हो, हम absolute assurance, absolute का मतलब क्या होता है, 100%, क्या होता है, absolute नहीं ले पाएंगे भाई या, 100% तो, जिसके no example तो आपने ले दे, तो कैसा ले बाऊगे, हम एक reasonable assurance ले पाएंगे, कैसा assurance, अब यह reasonable क्या है, देखो, नाम में reasonable है, वह reasonable से assurance हम ले ले लेते हैं, but what is this reasonable assurance, reasonable assurance is a high level assurance, मेरे साथ repeat करेंगे, reasonable assurance is a high, but not an absolute assurance, मतलब क्या है, कि भाईया, मैं यह बोल सकता हूँ कि 99% ठीक है, but handled, इसी लिए हम क्या absolute assurance लेते हैं, ना, क्या हम reasonable assurance लेना चाहेंगे, yes, reasonable assurance is a, but not an, अब हम पढ़ेंगे हमारा overall objective of the auditor, कि लिए रहे यहां तक, जो मैंने आपको यह nine example दिये, यह हमारा book का एक concept है, inherent limitation of audit, क्या है, बाई, audit की अपनी कुछ limitation है, हाया ना, जिसकी वज़े से मैं absolute assurance नहीं ले सकता, और वो limitation वही हैं, जो आपने example दिये हैं, समझाया है बेटा, तो दो concept मैंने आपको एक साथ करवा दिये, लो जी, और अब बहुत interesting चर्चा स्टार्ट होएगी, आगे, देखेगा, एस पर एसे 200, अबजेक्टिव कहां लिखा है, 200 में, overall objective of the independent auditor, इन conducting an audit of financial statement, नाम लिख दिया, एसे 200 का नाम है न, overall objective, दो चीज़े हैं, तो इसने दूसरी चीज़े को छोड़ दिया, conducting in accordance with essays, वो कहरें, मिर लिए भी relevant नहीं है, इस तो पार्ट वन relevant है, तो कहता है, overall objective of the auditor are, दो पॉइंट में लिखा है, ए पॉइंट क्या कहता है, to obtain reasonable assurance, auditor का objective क्या है, to obtain reasonable assurance, किस चीज़ के उपर, about whether the financial statement is a whole, क्या हमें सब बैलेंशिट देखनी है, क्या सिर्फ हमें P&L देखना है, नहीं, हमें सब देखना है, जो भी financial का पार्ट है, तो क्या कहता है, to obtain reasonable assurance about whether the financial statement as a whole are free from material misstatement, कुछ समझाया, सर हमें चाहिए reasonable assurance, कि जो financial statement है, वो free हो, किस से, यह वर्ड सिर्फ misstatement क्यों नहीं है, सर ऐसा हो सकता है, कि यह जो निब्भी है, यह पांच रुपे की चाई पिती है रोज, after office hours, लेकिन यह company में डाल देती है उसका bill, कि लो जी एक चाई पिये, या मानलो इसने dinner किया, इसने दिखा दिया, ओडिटर के साथ किया, और 1000 रुपे का bill company पे चड़ा दिया, तो do you feel कि इस तरह की misstatements है, these are misstatements, these are misstatements जो यह निब्भा निपी कर रहे है, क्या मेरे लिए relevant है, no, मेरे लिए मतलब, कौन सा auditor, पूरा बोलो, क्या मेरे लिए relevant है, मतलब क्या मेरे stat auditor के लिए relevant है, no sir, क्योंकि बहुती, छोटे amount है, immaterial amount, और आपने पहले ही बात किती किसकी, materiality, ठीक है, तो अपने लिए यह immaterial चीजे valid, important नहीं, अच्छा, तो क्या यह internal auditor के लिए valid हो सकता है, do you know internal auditor, जो company के policy, procedure, control पे काम करके, improvement और सजे, yes, उसके लिए important हो सकता है, कि भाईया, यह 1000,000 के खर्चे ना, आपने personal है तुमारे, अगली बार से company में charge, नहीं होंगे, तो आप देखो, कि मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ कौन सी misstatement relevant है, material, तो क्या कहता है, to obtain reasonable assurance, about whether the financial statement, as a whole, are free from, material misstatement, अब misstatement कैसे कैसे हो सकती है, या तो fraud से, या फिर, आया ना, बाई गलती, या तो आप जान बूच के करोगे, या अंजाने में भी हो जाती है कही बार, होती है ना, आप कही बार नहीं है, गलती से गलती हो गई, बोलते हो, कभी-कभी आप जान बूच के भी करते हो, कभी आप ये बोलोगे, auditor के सामने, ये वाली गलती ना, मैंने जान बूच के की थी, बोलोगे, नहीं, तो auditor का जो objective है, वो ये है, कि भाई ये आप financial statement free हो, किस से, material misstatement से, that material misstatement can be because of, fraud and error, आपने दोनों चीजों के लिए audit procedure लगाने है, मतलब कुछ audit procedure आप specific लगाना, जहांपे आप fraud को identify कर सको, कि हुआ है या, और कुछ हम लगाते हैं, उनमें error तो हम पकड़ी लेते हैं, हाया ना, error मतलब गलती, अगर गलती से गलती हो गई, मतलब मैं करना नहीं, होता है ना, कभी आप कुछ करना नहीं चाहते, बट हो जाता है, तो आप उसको rectify करना चाओगे नहीं चाओगे, कि गलती हो गई, कोई बात नहीं, मैंने fix assets को purchase में डाल दिया, गलती से, अब इस गलती को गलती ही रहने दिया, आप ऐसा करोगे, तो या तो आप ही identify कर लोगे, या auditor identify कर लेगा, yes or no, तो यहां तक धुबारा पढ़िएगा मेरे साथ, to obtain, objective क्या है, to obtain reasonable assurance about whether the financial statement are free from, whether due to fraud or error, पहली line यहां पर खतम हो जाती है, हमने financial statement देखना है, free हो material statement से, चाहे fraud या फिर, ऐसा होगा तो क्या होगा, thereby enabling the auditor, अगर ऐसा होता है तो क्या होगा, thereby enabling the auditor to express an opinion on whether the financial statement are prepared in all material respect, हम 100% तो बोली नहीं रहे, हम क्या बोल रहे हैं, materially financial statement मोटा मोटा पूरे, in all material respect, prepared in all material respect in accordance with applicable financial reporting framework, बात समझाई, हमने क्या बोला, अगर financial free होते हैं, किस से free होते हैं, material statement से free होते हैं, ऐसा अगर होता है, तो मैं बोल सकता हूँ, क्या बोल सकता हूँ, कि financial statement आपके बने हैं, applicable financial reporting framework के हिसाब से, यहां तक बात समझाई, अगर मैं ऐसा बोल सकता हूँ, तो मैं एक report भी बना सकता हूँ, तो दूसरे point में क्या लिखता है, to report on the financial statement, and communicate as required by the essays, भाई आप वरबल तो बोलोगे नहीं, तो क्या कहता है, to report on the financial statement, and communicate, communicate मतलब reporting किसको करनी है, किसको देनी है, as required by the essay, and communicate as required by the essay, क्यों लिख रहे हैं, सुनिएगा, अगर आप listed company को audit कर रहे हो, तो जो report है, वो members को जाती है, two members, अगर private company में दे रहा हूँ, तो two board of directors भी, हो सकता है, ठीक है जी, तो कहारे, communicate as required by the essay, जो भी requirement है, उसके इसाब से आप अपनी report को क्या कर दो, communicate कर दो, in accordance with the auditor finding, दो point समझाए, A और B point, मेरे साथ सभी student read करेंगे, flow में read करना है, ठीक है, objective of auditor क्या है, सभी वच्चे देख कर read किजेगा, no issues कि आपने बिना देखे read करना है, क्या कहता है, to obtain reasonable assurance about whether the financial statement as a whole, are free from whether due to error, thereby enabling the auditor to express an on whether the financial statement are prepared in all material respect in accordance with applicable reporting framework and to report on the financial statement report and communicate, as required by the essays in accordance with, बात समझाया, objective समझाया, तो कभी भी हम absolute assurance, हम कौन सा assurance लिते हैं, reasonable assurance, बेटा, A और B point के साथ लिख लो, I love you, मतलब याद करना है, लिख लो बेटा, ये आपको अलग से नहीं पूछेगा पेपर में, बेटा, objective of auditor डिफाइन करो, आप कहीं न कहीं किसी दूसरे question के answer को लिखोगे, वहाँ पर आप बताओगे कि भाया, ये हमारा काम, नहीं है, हमारा काम क्या है, ये जो ऐसे 200 में दिया है, ऐसे 200 में दिया है, तो basically कहीं न कहीं आप इस language को use करोगे, अपने answer को frame करने के लिए, तो ये language जो ही आपको याद करनी है, as a tease, लिख लिज़े आपको जैसे भी लिखना है, समझ आया बेटा, देखो, class का सबसे बड़ा फाइदा ही ये है, कि आपको ये पता चलता है, क्या याद करना है, क्या read करना है, क्या skip करना है, मैं काफी जगे पर बोलूँगा, learn करना है, लेकिन वहाँ पर सिर्फ आपको keyword learn करने है, अब अपने हिसाब से लिख सकते है, लेकिन कुछ concept ऐसे आएंगे, जहाँ पर मैं मैं बोलूँगा as a tease, जैसे independence of mind, and independence in appearance, जो वो दो-दो line थी ना, as a tease याद करनी है, बाकी सब आप learning में रखिएगा, समझ आया है यहां तक, आगे बढ़ सकते हैं, now the next two line, please इनको देखेगा, यह अब आपको नहीं समझ आएगे, and I have to start with a different chapter, यह एक line मुझे chapter 1 से ले जाएगी, chapter number 10 पे, क्या कहता है देखेगा, and this is the style of CA couple girl, कि वो कभी भी रटवाता नहीं है, हमेशा समझाने की कोशिश करते, चाहिए आपने को एक दूसरा chapter start करना पड़े, आपको पता नहीं है, मैं chapter 4 का पूरा एक concept करवा चुका हूँ आपको, chapter 4 का, जो कि अब भी शायद इस बार मैं उसको chapter 3 कर दूँ, उसका हम एक पूरा concept कर चुके, and today we are going to start chapter 9 or 10, मतलब अगर series change हो जागी, तो chapter की, देखेगा, एक line पड़ेगा मेरे साथ, यहां तक समझा आगे objective, in all the cases, यह लग line है, separate line है, last bench, विट आपका ध्यान मेरी तरफ ही है, in all the cases, when reasonable assurance cannot be obtained, यहां तक समझो सिर्फ, क्या कहता है, in all the cases, when reasonable assurance, इसका मतलब क्या है, अभी यह अई तक, कि मैं मतलब opinion दे ही, मेरे को reasonable assurance ही नहीं मिल रहा, absolute तो मिली नहीं सकता, मैं क्या लूँगा, क्या रिजनेबल assurance cannot obtained, तो क्या मैं नहीं audit किया, क्या मैं कर पा रहा हूँ audit, क्या कहता है, in all the cases, when reasonable assurance, reasonable assurance क्या था, बूल गया मैं, high level assurance, हम जब भी काम करेंगे, जब भी opinion देंगे, जब भी true and fair view बोलेंगे, कि इस financial statement गिविंगे, true and, इसका मतलब हमें किस तरह का assurance चाहिए, high level of assurance, अगर low level of assurance मिलेगा, तो opinion दे दोगे true and fair, नहीं देंगे, फिरको यहाँ assurance चाहिए, तो यहीं चाहिए, अगर इससे नीचे आएगा, तो मैं true and fair, फिर मैं कुछ और दूँगा, true and fair view तो नहीं दे पाँगा, तो क्या कहता है, in all the cases, when reasonable assurance can not be obtained, and, and, a qualified opinion, in the auditor report is, insufficient, the essay require, that the auditor disclaim an opinion, और withdraw from the engagement, और withdraw from the engagement, अगर word missing है तो प्लीज लिख लीजेगा, and withdraw from the engagement, समझाया, घंटा समझाया, क्या समझाया, qualified opinion क्या है, नहीं, नहीं है, नहीं है, disclaimer क्या है, नहीं समझाया, नहीं समझाया, इसका मतलब ये है, आज हमें हमारी class chapter 1 पे, रोकनी पड़ेगी, सर पहले output समझाओ, फिर हम start करेंगे, zero से उस output को achieve करने के लिये, तो आज मैं आपके साथ, audit का planning discuss नहीं कर रहा, नाई execution discuss कर रहा हूँ, आज मैं आपके साथ, क्या discuss कर रहा हूँ audit का, reporting, हमारे audit में तीन स्टेज़ीज होते हैं, planning, execution, reporting, तो आज मैं आपके साथ, क्या डिसकस करने जा रहा हूँ, reporting, reporting, ठीक है, सुनिएगा, कुछ golden rule समझाऊंगा, बज़ जादा नहीं, टेक्निकल नहीं जाएंगे आज, अगर हम, Reliance के financial statement चेक कर रहे हैं, मैंने एक-एक आइटम को चेक किया, walkthrough किया, TOC किया, TOD किया, other audit procedure लगाए, evidences collect किये, उनको चेक किया, सब document किया, सब कुछ सही था, एक-एक area को मैं चेक करते हुए चला गया, सब कुछ सही था, सारे documents मिल गए, client से जो पूछा, उसने सब बता दिया, everything is perfectly fine, तो क्या मुझे reasonable assurance मिला, क्या मुझे reasonable assurance मिला, पीछे वालो, तो क्या मुझे true and correct view दे दे, कौन सा देंगे, true and fair view, क्या देंगे, यहां तक किसी को कोई दिक्कत, यहां तक किसी को कोई दिक्कत, नहीं, अब मैं आपको बताता हूँ, अगर सब कुछ सही नहीं है, तो आप क्या opinion दोगे, मान लिजिए, एक example लेते हैं, मिरेको stage पे दो बंदे चाहिए, कोई आना पसंद करेगा, एक तो शिवम आ रहे हैं, चार्डड अगाउंटन शिवम कुमार, और को न आ रहे हैं, दीपक आ पा रहे हूँ, एक सीए दीपक गुपता आ रहे हैं, ठीक है, लो जी, बिटा यह उठाना, यह आपका समान रखा है नीचे कुछ, इनको उठाओ, इसे ना मुझे एक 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 जामपल यहाद आ रहे हैं, मतलब मैं पूने जा रहा था गाड़ी से, बीच में गुजरात आता है, तो मैंने न कुछ बोटल रखी होई थी गाड़ी में एक दो, मेरी अपनी स्पेशल कुछ कुछ कलेक्शन है, वो पूने में नहीं मिलती, तो मैंने गाड़ी में रख ली, अग्रीमा ने मेरे को पहले वोन किया था, कि गुजरात आया का रस्ते में और बोड़र बे बीटा गाड़ी चेक होईगी, तुम पकड़े जाओगे, तुमारे साथ साथ मुझे भी अंदर करोगे, मैंने का घवरा हो नहीं, आई विल हैंडल इट, तो मैंने क्या-क्या, अपनी कलेक्शन रखी, और एक बोटल एक्स्टरा नॉर्मल वाली भी रख ले, ब्लैक लेबल टाइप, ठीक है, गुजरात बोड़र पहुँचे, उस उन्होंने चेक तो करना यह बेटा, वो डिटेल चेकिंग करते हैं बढ़िया से, उन्होंने का यह क्या है, मैंने का भाईया, पंदराभी इस दिन के लिए जा रहा हूँ, अपना चुकार तो साथ लेके जाऊंगा ना, तो पता नहीं, अलाउड नहीं है, मैंने का यारा आप भी ले लो ना, तो इसने भी वो ही किया, मैंने का धारू तो नहीं है, वो तो बढ़ी आए, वैसे क्या है, मैं देख लूँ, नराज तो नहीं जाऊंगे, भाई क्या लेगा है तुम सुवे सुवे क्लास में यह, गलत बात है यह, कागज वागज से धक्के लाया देख रहे हो, संद्रे लाया है वाई, क्लास में संद्रे लाते हो तुम, सारे सही चीज निए के लिए, संद्रे लाया हो ठीक है जी, example स्टाट करते हैं, अब कैसे हैं, वो तो यह बताएगा, तो भाई दीपक ख्लास में ले आया संद्रे की पेटी, ओरिंज इस ठीक है, अब शिवम कह रहा है भाई मैं लूँगा सारे सारे संत्रे खरीदने इसने लेकिन लेकिन अब शिवम को ना संत्रों की नोलेज नहीं है कि इस ये बंद है ये बंद है पेटी ये किसकी है दीपक की खरीदने किसने है यह का रहा है भाई साब दीपग मैं खरीदने के लिए तैयार हूँ क्या इसमें सारे बढ़िया ओरिंजीस है आपके यह कहे रहा है यह एक पूरा ट्रक है जिसके अंदर एक लगव पूरा था कि एख त्रोंगा मैं इनको पहले क्या करवाऊंगा चेक करवाऊंगा और अगर चेकिंग में क्वालिटी सही मिली तो मैं सब खरीद लूँगा शिवम ने कहा मैं इस चीज में एक्सपर्टीज होल्ड मैं इक काम करता हूं हमारे कफिल अनको बड़ी नोल तोMan करता हूं उन को हाइर करता हूं इस काम लिए वह चेक करेंगे भगाई और enabled दो बड़ी है अब आपने मुझे असाइंडिमेंटर यह संपर्ण कर लिया कि सब जयte गाई तो Кто शिवम क्वाब का कम और इंडेस किसान यह मनलो यह आते गेर सदारुपी होगे मैंने का भाग्यस साले मैं ओडिटर हूं और मैं कौन सा ओडिटर हूँ इंडिपेंडेंट ओडिटर हूँ मेरे अंदर इंडिग्रिटी कूट-कूट कर भरी गई है तो यह मेरे को नहीं बैका पाएगा मैं चेक करूंगा सारे उसने कर लो भाई साथ ठीक है कर लो बक्की बात है पहला केस तो यह हो सकता है भाई ने ओपन छूट दे दी मैंने काग अगली लेर पहुच गिया मैं मैंने चेक किए इसने कोई रोक टोक नहीं की मैंने सब चेक किया बढ़िया से मैंने एक आदमान लो छिला उसको खाया सेस्ट बढ़िया था ले यह कर जल्दी ठीक है तो सब कुछ सही निकला मैं शीवम को क्या रिपर्ट दूं ओरेंजी और इंजिस बढ़िया हैं खरीद लें आग बंद कर गें मैं रिपोर्ट दे रहा हूं और मेरी फीस तु बिजवा देना पहला एक्जामपल किसी को कोई दिक्कत किसी को कोई दिक्कत बिटा समझना यह एक्जामपल पेपर में याद आए और पांच नंबर का कुशन लिखो अगली सिचुवेशन यह वापस लगा एक कागच अगली सिचुवेशन ठीक है समझना फेटी बंदे लाई वालों तुम्हें दिखतो रहे हैं ना पता चले सर आप बोलो हमें तो कुछ दिखे निरा इसने मुझे बुलाया सर चेक करो मैं आ गया मैंने का चेक करेंगे इसन बाद है पुड़ है कैच कर तुम भी क्वालिटी देख ले तेरी कि मैंने बढ़िया देखा एस सब्सक्रें मैंने कागज अटाया मैंने और निगाला अनने वज़ी है अब मेरहां पकड़ना अब मैं और चेक कर रहा हूं तो मैंने एक लेयर और यह भाई मेरहाथ पकड़ लेता है पकड़ना अगल गया मैंने क्या कर रहा है है कर च्छो कर दो दे मैं यह कि और भाई साहब और नीच करने दूंगा ठाला तुम एक एक को देख रहे हो कि मैंने जब उसको पीनियन पूरे की देनी आदे की थोड़ी न देनी है उसने न ना आ हो तो गया चेकिंग वेकिंग अब यह पेटी होएगी बंद लेनी है तो लो नहीं तो कि अब आप मेरे को एक बावता हो इस भाई ने हाथ रोक लिया मेरा कि चेक कर पाया 100 परसेंट नहीं कर पाया क्या बोल दू सब कुछ सही है कि जितना चेक किया वह तो बढ़िया था एक वो खार रहे और एक ही खार है दो सब खराब है अब देखो feel करो क्या बोल लू सब शचाहीन है ऑर कि च्छोटमर आहीं अ क्या बिना देखे कैसे बता देंकि वह ख़राब है नहीं बता सकते तो क्या करें ऐसे situation में नहीं क्या करें अब थोड़ा logical भी चलेंगे क्योंकि अपना concept इसके साथ attach है आप थोड़ा भावनाव में बह गए तो पूरे ही बह जाओगे मैं वापस नहीं ला पाँगा फिर तो अपने को swim करना है control होके बहना भी है enjoy भी करना है concept भी समझना है क्या दस परसेंट ही कर पाया 90 परसेंट चेक ही नहीं कर पाए तो फिर नहीं का तो मतला हम ओपीनियन नहीं दे पाएंगे क्यों नहीं दे पाएंगे क्योंकि भाई मेजर पोर्शन तो मैं चेक ही नहीं कर पाया तो मैं एक आपको ना भाई शीवम वह बाद में छिल लिए संत्र तुछ शिवम भाई मैं नहीं दे पाँगा इसको बोलते हैं इसक्लेमर ओपीनियन इसको बोलते हैं डिस्क्लेमर दे रहा हूं कि मैं ऑपीनियन अब आप पुछो क्यों पूछो गेना तो आपको थोडी ना पताँ उसे चेकिंग नहीं करने दी पूछो Мы खाबाद में लियो थाले पुरे इन दीड हम्हों चाला रखे के पगा 화漫िजी पहले इन्होंने पुछा लाओ जी ऑपीनियन मैने खम नहीं दे पाएंगेिं ऑपीनियन मैंने का बैने जिस्क्लेमर दे रहा हु भैसा कि मैं ओपीन एंब फिर अगला कोशन पूछे का भाई साब क्यों नहीं दे पाओगे फिर मैं उन्हें कहूंगा भाई साब जो आपका दीपक गुपता है उसने ना ना तो मुझे चेकिंग करने दी ना एक्स्प्लेनेशन दी ना डोक्यूमेंट्स दिये उसने का क्या हुआ तो 80% तो चेक कर लि इसलिए मैं डिसक्लेमर दे रहा हूं कि मैं ओपीनियन नहीं देपाओं गजाम्पल नंबर ट्व समझाया इसे बोलते हैं डिसक्लेमर ओफ क्या बोलते हैं कब देते हैं ये जब ओडिटर एक ट्लाइंट से डेटा मांगे और रdefense और उसका इंपक्त पॉसिबल स्टेट्मेंट पे सब्स्टेंशल है या माइनर है तब हम बोलेंगे हम उपीनियन नहीं दे पारे डाट इस डिस्क्लेमर सेकंड इग्जांपल समझाया चलो जी थर्ड पे चलते हैं चले थर्ड पे अधिए रहा थे पकी बाद है गया रजर वसुल लग रहा है आपको वसुल लग रहा है पैसा लोगा ठीट थर्ड सिटिवेशन देखना राम से मैं आया इसाब टेक कर लो इसने का कर लो मैंने चेक किया बेकार रोक नहीं रहे है रोक नहीं रहे है मैंने चेक किया अरेवा बिकार मैंने चेक किया बिकार बड़ी थर्ड क्लास कडूलर हुआ लेगी संतरी ला रखिए निमने बिकार है सब टेकर है भाइसा वहारे मतलब का समानी है आपके पास ठीक है मैं जादा बड़ी उस नहीं कर रहा पागल हो जाओगे इस संतर ही मिले तेरे को कुछ और ले आता है कि सीजनल फूरूट लिगा है अब आप बताओ कौन सा ओपीनियन दोगे सब कुछ सही है सब कुछ खराब है लिटा इधर क्या बोला मैंने हुआ सब कुछ बेकार है हम यह चेक करकर बोल रहे हैं बिना चेक करकर बोल रहे हैं अगर मैंने चेक कर लिया सब चेक करने दिया हो सब कुछ खराब था एच शोड़ो 70 पर्जेंट खराब था मतलब सब सब सही ऑख बोल दूम आउडिटी नहीं कर पाया आए करतो लिया जो सब खराब है यहां मेजर खराब है तो खराब रहे नहीं तो फिरम बोल देंगे सब कुछ खराब था इस opinion को क्या बोलते हैं इसको डिस्क्लेमर जब चेक नहीं कर पाए इसको बोलते हैं एडवर्स उल्टा होना चाहिए था true and fair उसका बिल्कुल उल्टा एडवर्स इसे क्या बोलते हैं तो देखो दो opinion बड़ी sorted होती हमेशा एक जब बिल्कुल सही है सब true and जब बिल्कुल खराब है सब एडवर्स सब कुछ ही खराब है बिना चेकिंग के बोलोगे चेकिंग करके बोलोगे चेकिंग करके अगर कुछ आखरी में चेक नहीं करने दिया 10-20 परसेंट पेंडिंग है तो भी फिर एडवर्स जाएगा ठीक है क्योंकि major portion आपका खराब है और अगर चेकिंग ही नहीं करने दिए और major portion चेक नहीं करने दिया तो डिस्क्लेमर अब दो एक्जामपल जो कि जहां बच्चे गलती करते हैं वो समझा रहा हूं यहां से रमजना यहां तक किसे को कोई दिक्कत बड़े एक्जामपल है अगला देखेगा अलाउड है कि यहारा सर हमने पेटी खॉल र बचल देखा आई अब एप्ल बोल देता है लोग मैं पंजाब के कितने लोग है पंजाब से कोई बोड़े की पीटिली आना मिए आप लो जी चेक कर रहा हूं में भाई चेक करने दे रहा है 50 पर्संट कर चुगा हूं अभी तक यह सब सही है लो जी 60 पर्संट चेक हो गया ठीक है, 70% चेक हो गया, सब सही है, यह आखरी लेयर है, यह मैं हटा रहा हूँ, भाई मेरा हाथ रोक, इसने रोक लिया, भाई नहीं चेक करने देंगे, मैंने का करने देंगे, आखरी में आके इसने रोक लिया, शीवम को मेरे को अब रिपोर्ट देनी है, क्या मैं true and fair view दे स क्योंकि 70-80% चेक कर लिया और वो, सारे सही है, तो नाई तो true and fair दे सकते हैं, नाई, अच्छा, वो disclaimer of opinion दे देते हैं, नो सर, क्योंकि आपने major portion चेक कर लिया, अब तो कोई minor portion रह गया, और उसका पूरे financial impact, वो नहीं चेक कर पारा, अब कौन से opinion दूँ, qualified opinion, कौन सा opinion, अब what is qualified opinion, qualified opinion बोलते हैं, भाई सब कुछ सही है, क्या बोलते हैं, accept this item, ना, हम यह नहीं बोल सकते हैं, यह मैंने गलत बोल दिया, माफ कीजेगा, क्योंकि मैंने example में क्या लिया, मैं उसको चेक कर पाया क्या, तो मुसको गलत कैसे बोल सकता हूँ, नहीं बोल सकता ना, और मैंने पहले बोला है, ओडिटर भीना चेक के कुछ भी opinion, तो यहाँ पे qualified opinion जाएगा, लेकिन कैसे लिखेगा, कि भाई सब सब कुछ बिलकुल, बट, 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 हम एक portion purchase का check, और उसका possible impact, या उसका impact हमें नहीं पता, बट इतना पता है, उसका पूरा impact financial पे नहीं है, तो क चार opinion हो गई, कौन-कौन सी, true and fair, दूसरा adverse, तीसरा जब कुछ भी ना check कर पाएं तो, disclaimer, और जब आपने check कर लिया, बट थोड़ा सा portion रह गया, जो आप check नहीं कर पाएं, पांचवा example, बट चेक कर लो, मैंने check करना start किया, सब सही है, भाई, कुछ नहीं बोल रहा है, सब दिये जा रहा है, हम check किये जा रहे है, सब बढ़िया है, ठीक है, catch कर लोगे, फिकूंगा तो, पता चले class की, शान्ती भंग कर दो, सही है, लो लाई वालो तुम लो, वो बच्चा सही कह रहा है, नाकपूर बोलना था उसको, अब आखरी चीज, मैंने सब चेक कर लिया, सब बढ़िया है, ये आखरी के न, कुछ संत्रे, खराब हैं, कुछ, कुछ खराब हैं, पिछले example में चेक नहीं कर पाया था, बट वो जो नहीं चेक कर पाया, उसका, ज अब मेरे को ये जोक, औरिंजिस खराब है, अब मेरे को शिवं को रिपोर्ट देनी है, ट्रू एन फेर व्यू दे दू, लाई वालो आप बताओ, ट्रू एन फेर व्यू दे दू, नहीं, एडवर्स दे दू, 90% तो ठीक है, डिस्क्लेमर दे दू कि चेक ही नहीं कर पाया, अले सार सब चेक कर लिया, क्वालिफाइ दे दू कि जो नहीं चेक कर पाया, 10% उसका इंपेक्ट सब चेक तो सब कर लिया, अच्छा, छोटी सी गलती है, इसका पूरे फैनेशल पे इंपक्ट, बट गलती तो मैटेरियल है ना, इसका मतलब एडवर्स भी नहीं दे सकते, क्लेमर भी नहीं दे सकते, तो इस केस में भी कौन सा जाएगा, क्वालिफाइड ओपिन, मतलब सब कुछ सही है, एकसेप्ट इसको छोड़कर, परचेस को छोड़कर, पहले वेले एक्जामपल में क्या था, सब कुछ सही है, मैं चेक नहीं कर पाया, परचेस और उसका सब्सक्राइब करें, अगर सबस्टेंशल भी होता तो, ध्यान से सुनो, यही तो चीज़ सिखानी है, यह, एडवर्स का मतलब सब कुछ गलत है, और गलत कब बोलते हैं, चेक करने के पाथ, एकसामपल सुनो अब ध्यान से, ध्यान से सुनना, सब का मेरे उपर फोकस होना अगर मैं यह बोलू, ओडिटर is unable to obtain audit evidences, and the possible impact of misstatement is material, material, but not substantial, अराम से बताओ, कौन सा opinion दोगे, qualified, क्योंकि impact, substantial, example number two, when auditor is unable to obtain audit evidences, and the possible impact of misstatement is material, and substantial, गलती कर गए बेटा, एडवर्स में गलती कर गए, एडवर्स कितने बच्चों ने दिया, हाथ उठाओ, गलत, मैंने क्या बोला, auditor unable to obtain evidences, तो क्या checking की आपने, और साथ ही साथ में एक word और बोल रहा हूं, क्या, possible impact, कि भाई, जो गलती हो सकती है, मैंने तो checking ही नहीं की, क्योंकि evidences ही नहीं मिला, वो material है, साथ ही साथ में क्या बोल रहा हूं, substantial भी हो सकती है, तो ऐसे किसमें क्या, adverse दोगे, adverse तो तब देत हैं, क्योंकि impact क्या है, तो यहां क्या जाएगा, disclaimer कि भाईया, हम तो major portion check ही, अभी नहीं समझा रहा होगा, अभी आपको confused, अभी तुम्हां बहुत खिलूँगा आपके साथ, समझा या, अब एक और case, when auditor obtained the audit evidences, and identified some misstatement, these misstatements are material, are, but not substantial, qualified, अब आप सही पकड़ गए, अगर मैं यह बोलता, auditor identified misstatement, and these misstatement are, material, as well as, substantial adverse, मेरा example यहीं तक था, समझा आया सबको, यह आगे वाली line में दे दो सबको, यह एक काम करो, रूको, सबसे पीछे वो जो कोने में उदर वाले बच्चे है न, उनको दो, ठीक है, अब अपना अपना टेस्ट करेंगे सच को, थेंक्यू आज अभी आपको आने के लिए, थेंक्यू शिवम, थेंक्यू दीपक, देखेगा आप, अब मेरे को बताओ, आपने सब चेकिंग कर ली, सारे एविडेंसिज उप्टेन कर लिए, सब सही है, कौन सा उपीनेंज जाएगा, कौन सा उपीनेंज जाएगा, जो, पेटा, listen my question first, अभी आपको गलत करता हूं, लो, आपने चेकिंग की, मैनेजमेंट ने आपको एविडेंसिज नहीं दिये, the possible impact of misstatement is material, but not substantial, तो disclaimer कहा हुआ, qualified, अगला example, हमने audit करना स्टार्ट किया, management ने audit evidences नहीं दिये, the possible impact of misstatement is material, as well as substantial, disclaimer, क्योंकि आप major portion पे checking नहीं कर पाए, आपने audit evidences अप्टेन किये, material misstatement मिली, material misstatement are substantial, बताओ, material misstatement are substantial, after checking आप बोल रहे है, adverse, समझाया है यहां तक, अब आपन धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे, opinion में और आपका revision multiple time करेंगे, जिन बच्चों को नहीं समझायाएगा, नीचे करो, लाइवा लो आप भी बताना, अब बताओ, कितने बच्चों को नहीं समझाया, hand raise कीजिए, मैं दुबारा फिर repeat करूँ हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और उठाओ बिटा, don't worry, अभी हम गलती करेंगे, अभी हम दुबारा discuss करेंगे, लेकिन अगर आज आज आपने इस concept को छोड़ दिया आना, तो बहुत सारे concept फिल जाएंगे, क्योंकि ultimate हमारा क्या objective है, वो अगर हमें नहीं पता, तो मैं base कैसे बनाऊंगा, तो अराम से बोलो सर, मुझे नहीं समझाया, एक बर ओर discuss करो, कितने बच्चे जिनको नहीं समझाया, अच्छा कोई बात नहीं, पांच साथ हैं, दुबारा discuss करते हैं, पिटा जो बच्चों को नहीं समझाया ना, मैं बैठा हूं, दूसरा क्या सोचेगा, तो आप गलत कर रहे हो, आप फेल होने की तरफ जा रहे हो, नहीं समझाया, खड़े हो, ताकि मैं आपके साथ, पीछे वालो तुमको समझाया गया, हाँ, और कोई, हाँ, क्योंकि अगर अब भी अपने बात नहीं की तो फिर कप करेंगे, अच्छा बेटा, आप मुझे एक बात बताईए, आपने financial statement की checking की, भाई, माइक देना इनको, ठीक है, आपने, अब मैं एक-एक बच्चे की साथ discuss करूँगा, आप अपने नाम जरूर बताईएगा, माइक में, आपने financial statement की checking स्टार्ट की, आपने management से जो जो मांगा, everything is provided to you, and you checked thoroughly, and you have concluded that I have my evidences, जिसके बेसे मैंने checking की है, and I conclude, everything is fair and fine, सब कु कुन सा opinion देना पसंद करोगे अपने client को, आप से पूछ रहा हूं मैं, सब कुछ सही है, which opinion do you want to frame for your client, true and fair view, any doubt in this, जो भी सब लोग खड़े हैं, please सुनियेगा, in this situation, what's your name, Mukesh, Mukesh, Mukesh wants to give true and fair view in this situation, are we all okay with this, yes sir, lie वालो, I hope, आप भी इसमें fine है, अगला example, okay, second situation है, mic pass कीजेगा, please next person के पास, please, बेटा आपका नाम, मैंकराज, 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 मैंक, मैंक, है मैंक, आपके सामने एक situation रख रहा हूं, आप client place पे गए, client ने आपको सारे documents प्रोवाइड किये, आपने सब documents को चेक किया, and you have concluded, जहां से सुनियेगा, that there are material misstatements, there are material mis statement, but the possible effect of this misstatement are not substantial, that means, these are confined, these are confined, these are confined, these are confined, ak accounts related, these are so confined that these are related only for the other expenses and they are not impacting any other account, let me repeat, मैं बोलरां, you have obtained audit evidences, you have concluded that there are misstatements, these misstatements are material, these misstatements are आप कौन सा ओपीनियन देना पसंद करोगे क्वालिफाइड ओपीनियन आर्वी ओल ओके विद देस क्यों क्वालिफाइड क्योंकि इंपक्ट सबस्टेंशल अप माई का आगे पास ओन कीजेगा प्लीज टिल मी यूर नेम गोरो अगर सेम एक्जांपल में यह बोल दू यू आपने चेक किया एविडेंस लिए आपको मिस्टेट्मेंट में लिए मिस्टेट्मेंट मैटेरियल भी और सबस्टेंशल भी कौन सा ओपीनियन एडवर्स ठीक है आपने क्वालिफाइड दिया था क्योंकि इसका इंपक्ट सबस्टेंशल नहीं था माई का आगे पास कीज पहला आपके ऊपर मैंनेजमेंट ने रिस्ट्रिक्शन लगा दिया क्या आप ट्रिव और फिर विव नहीं दे सकता आपने का मैं एडवर्स भी नहीं दूंगा नाव हमारे पास दो ओपिनियन बच गई कौन कौन सी एक तो क्वालिफाइड और एक डिस्क्लेमर अब आप मुझे बताओ दोनों मेंसे कौन सी ओपिनियन दे इसमें डिफ्रेंशेटिंग फेक्टर या डिसाइडिंग फेक्टर क्या होगा बेटा मैं आपसे नहीं पूछ प्रेखाएड ield्पैएअ दे अब ripanti दे रिफाई देना है यहा अगया दिहां से ह crypto कोई बी जा सकती है आप को यह देखना है कि मूक test मिस टेटमेंट हो सकती है guessing the सोचना पड़ेगा, that means judgment, according to my judgment, the possible impact of misstatement is material, मैं बोलता हूँ क्या है, material है, फिर आप यह सोचोगे, कि चलो material तो है, क्या यह misstatement, substantial भी है, क्या, मतलब major portion of financial को cover करती है, क्या, अगर आप का answer आता है, yes, then तो आप कौन सा opinion दोगे, disclaimer, कि भाई हम oddity major portion, अगर आपको लगता है, क्या, material misstatement तो है, possible impact, but substantial नहीं है, तो आप कौन सा दोगे, qualified opinion, समझाया, हाँ जी, सबको समझाया इस बार, clear है, चलो अभी दुबारा भी clear करेंगे, एक बरसा ही बैठे, I hope, कुछ लोगों को समझा होगा हो, कुछ को अभी भी नहीं समझाया होगा, don't worry, अभी तो मैंने जिर्फ आपको flow बताया है, we'll discuss it again in detail, चलिज़े, और I think मेरे को laptop shut up, यहाँ तो काम करना है, देखते हैं, chapter number 10 मैं आपके साथ start कर रहा हूँ, एक बर full screen face लेना, please, एक बर full screen face लेना, please, हाँ जी, थैंक यू, बिड़ा मज़ा आना चाहिए, समझा आ रहा है, बहुत बढ़ी आ, लो जी, आपके सामने है, standard number, essay 705, लेएगा, please, essay number 705, जो की बोलता है, एक इससे उपर एक essay है, essay number 7-00, essay 7-00 क्या बोलता है, forming an opinion, क्या बोलता है, objective में क्या था, हम opinion को frame कर सकते हैं, और report बना सकते हैं, यही था, ऐसे 700 आपको बताता है, क्या आपको opinion कैसे frame करनी है, और report कैसे बनानी है, कौन बताएगा हमे, essay number 700, essay 700 तब हम use करते हैं, जब हम true and fair view देते हैं, कौन सा view देते हैं, essay 700 बताएगा, कि अगर आप true and fair view देते हो न, तो आपको report कैसे बनानी है, वो कौन बताएगा, essay 700, लेकिन, अगर आपको true and fair view नहीं देना, तो आप essay 700 वाली report में, कहां कहां change करोगे, क्या क्या change करोगे, वो कौन बताएगा, 705, 705, 705, 705 बताएगा, यदि आप, अपने original opinion को, original opinion क्या होता है हमारा, true and, अगर आप उसे modify करते हो, तो मैं बताऊँगा, कि आपको कौन सा opinion, दे सकते हो, तो 705 का नाम क्या है, modification to the opinion in the independent auditor report, मतलब original opinion को, that is my true and, अगर आपको modify करना है, तो कौन सा standard लगेगा, 705, सर, modify करना है, तो मतलब 705, इसका मतलब original opinion को, मैं एक दूसरे नाम से भी बोल सकता हूँ, क्या, unmodified opinion, कौन सा opinion, बाई हमने 705 के साब से, 705 के साब से, कोई भी modification, इसलिए यह opinion कैसा है, as it is, जैसा होना चाहिए, मतलब, unmodified opinion, तो अगर मैं कभी आप से बोलू, बेटा हम client को, unmodified opinion दे देंगे, तो आप यह मतलब, कौन सा unmodified, मतलब, true and fair, अगर आप modify करना चाहते हो, तो आपको एक standard का सारा लेना पड़ेगा, और उस standard कोई साथ सो पाँच, जिस जो बोलता है, आप modify कर सकते हो, और modification में, वो तीन तरह की opinion बता रहा है, number one, qualified, number two, adverse, and number three, disclaimer, अब जो substantial word में, use कर रहा था, उसको आप replace कर दीजेगा, pervasive के साथ, किसके साथ, pervasive, यहाँ पर, pervasive का मतलब ही है, impact of misstatement कितमे है, pervasive किसको दिखाता है, impact को, अगर impact लगता है, पूरे financial पे है, तो adverse या disclaimer, impact लगता है, पूरे financial पे नहीं है, but misstatement है, material है, तो qualified, समझ आया, we'll read the qualified opinion first, देखेगा, qualified opinion, क्या कहता है, the auditor, having obtained, एक word आप अभी छोड़ के चलो, sufficient appropriate, आपने सिर्फ अभी क्या पढ़ना है, audit evidence, sufficient appropriate भी बता देता हूं, ताकि बहुत बार आएगा, फिर अपने को बार बार ना, उस बड़ को छोड़ना नहीं पढ़ेगा, sufficient से क्या समझ आता है, this water is sufficient for me, क्या, quantity, क्या समझ आया, क्यार, this quantity is fine for me, 60 ml is fine for me, मेरा इस से उपर capacity, नहीं है, तो it denotes for quantity, अभी आया मेरे पास, सक्षम, C.A. सक्षम साब आ गए, कभिल सर आज आपके साथ पीने का माने, मैंने का, बढ़िया सक्षम, पीते हैं भाई, दोनों भाई पीएंगे थोड़ी-थोड़ी, ये मेरे को बिठा लिया इसने, बिठा कोई, मेरे को दारू का नाम बता, नीचे वाली रेंज का, है, ब्लैक डॉग, ये मेरे सामने बैठा, ये केरें सर, हाउ मच, मैंने का, 90 ml, इसने का, ओके, एक्जामपल समझ आते हैं आपको ये वाले, हाँ, कुछ और समझ ना है, ये एक्जामपल आप जरूर याद, मैंने का, बेटा, 60 ml, लड़के, आप समझते हो, अब भी ब्रीजर वाली हैं सारी, नहीं बेठा, पीना गलत बात है, ठीक है, ये एक्जामपल देखे, ठीक है, ठीक है, मैं जूस की बात कर रहा हूं, बेटा, मैंने का, जूस पीना है, 60 ml, आपने का, सर, इसने बोतल निगा ली, ब्लाग डॉग, मैंने का, ये क्या है, उसने का, सर, तीन सुरे बात की बोतल लाएं, आपके लिए ब्लाग डॉग की, मैंने का, भाई, क्वान्टिटी तो ठीक है, ब्लाटी इस नोट पूर मी, यसे और नो, मैंने का, इस बोतल शुड़ भी एपरोप्रियेट, वो कहा रहा, सर, कौन सी लगेगी आपको, मैंने का, एर, एटलिस तू, डबल ब्लैक लेया, अगर ज़्यादा कुछ नहीं, तो गोल्ड लेया, अब गोल्ड से उपर नहीं, अब गोल्ड तो लेगे आखा मुझे, उसने का, सरी काम करो, आप अपना क्रेडिट कार दो, मेरा कंसेप्ट खतम करता हूं, चलो, ज़्यादा मसाला नहीं लगा रहा, तो आपने क्या सीखा है, यहाँ पे, कि सफीशेंट का मतलब एक क्वांटिटी, अब भी के लिए इतना काफी है, समझ आया, सफीशेंट, क्वांटिटी, एप्रोप्रियेटनेस अगर पेपर में true and false आता है that appropriateness is denotes for the quantity of audit evidence true false तो यहाँ पे आप सिर्फ एप्रोप्रियेटनेस को define करेंगे या दोनों को करेंगे तभी दो नंबर मिलेंगे you have to explain both the case sufficiency का आपको definition लिखना हो और appropriate समझ आया तो यहाँ पे हमेशा auditor कौन से evidences लेता है sufficient and आप सिर्फ quantity पे नहीं खेल सकते सिर्फ quality पे नहीं खेल सकते दोनों balance दोना चाहिए तो क्या कहता है qualified opinion में the auditor having obtained qualified कब दोगे वो बता रहे है the auditor having obtained sufficient appropriate audit evidence and conclude that misstatement गलती तो मिली are material गलती तो है और but not pervasive नहीं है भाया परवेजिव मतलब उसका impact बहुत ज्यादा तो कौन सा opinion दोगे अगर इसी में ही massive note word हटा दूं misstatement are material and pervasive adverse मानते हो adverse पढ़िएगा the auditor express an adverse opinion when the auditor having obtained sufficient appropriate audit evidence and conclude that misstatement individually और in aggregate पूरे financial पर दे रहे हो ना opinion तो individually मतलब एक account और सबको total कर दिया तो कहरे है misstatement individually और when in the aggregate are both material as well as pervasive भाया किसी को कोई दिखकत यहां तक आई थिंक नहीं होनी चाहिए now we'll discuss our main the disclaimer to disclaimer में evidence मिले होंगे या नहीं मिले होंगे तो word misstatement use करना चाहिए possible misstatement use करना possible चलो जी रीड करते हैं disclaimer of opinion the auditor shall भाही अगर समझ जा जाए तो तालियों के साथ तालिया वो चाहिए जो आपका दिल खुशों के निकले वह वाले disclaimer of opinion क्या कहता है the auditor shall disclaim an opinion when he is unable to obtain sufficient appropriate audit evidence I am unable to obtain sufficient appropriate evidence and he conclude that the possible effect on the financial statement of undetected misstatement क्योंकि मैंने detector करी नहीं पाया तो मैं word possible और undetected use कर रहा हूं on the financial statement of undetected misstatement could be both material and pervasive disclaimer समझ आया अब एक चीज जो आपके किताब में नहीं है जो मैं बनवा रहा हूं और आपने मिरको answer देना है किसी को दुबारा read करेंगे किसी पेरा को क्या कहता है read किजे the auditor shall disclaim an opinion मैं disclaimer हटाओ the auditor shall blank space ये आपके exam का कोशन है true and false या MCK जवाब आपने देना है the auditor shall blank space when he is unable to obtain sufficient appropriate audit evidence and he conclude that the possible effect on the financial statement of undetected misstatement could be material but not pervasive qualified अब आप एक काम किजेगा है पहले तौब इसके picture लेजएगा अ जया full screen कर दीजेगा रुको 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 आप पहले ना notes complete करते हैं इसको यहाँ पे लेके आना, copy-paste, यह A case हो गया जब आप qualified देते हो, यहाँ पे आपने क्या करना है, B case बनाना है, B case में बताओ क्या change होगा, copy-paste, copy and paste, सिर्फ आपके दो word change हो जाएंगे, the auditor shall qualify the opinion, कब, when, could be, could be material, but not pervasive, ठीक है, अब आप समझ गए, तो यह दूसरा case हो गया, qualified opinion का, अब आप प्लीज पिक्चर ले सकते हैं, अब आप full screen कर भी देगा, समझ आया, उतालिया बजा सकते हैं आप लोग, ना समझ आया हो, तो पुछ लीजेगा, दुबारा, एक आप से request है सही अच्छो से, भाया ले आईये कब आप से screen पे, और यह हाज जोड़ कर request है, अब जब हाज जोड़ रहा हूं तो बड़े भाई के नाते जोड़ रहा हूं, खीक है, यारना notes बना लो, notebook में न, साथ था, जो दूसरी notebook आपने बनाई है, notes वाली, first page पे marks लिखे, मैंने बोला था, first page, मैंने लिखवाए, आपके marks से नहीं लिखवाए, इस बार, ओ, कैसे skip कर सकता हूं यह, लायो note book सब लोग, कितने student नहीं लाये, hand raise की जगा, कितने student नहीं लाये, अरे, अभी मापी है, पहली कुछ classes में, जो नहीं लाये, वो हाथ raise करो, अभी कुछ नहीं बोलूँगा, आ, उठा ले न, बेटा, ऐसे सोच के क्या, उठा ले पुरा, नहीं लाये न, बुड़ी आप से ही बोल रहा हूं, नहीं लाये न, उठा फिर आ, जमाता दी, लायो, फिर ऐसे क्यों कर रहे थे, तर वो उठा रहा था न, तो इसलिए मैं अभी उठा ले थे, आ, जे जो नहीं लाये वो थाथ उठाएंगे, क्यों नहीं लाएं, हाथ उपर रखो वे आ, निक्चे क्यों कर लिया, क्यों निलाए बेटा, बूल गये या मैसेज नहीं देखा, देख effort forgotten भूल गयां बेटाि नीचे टर लो हाथ, अगर का आइस्वर यह भूल गया तो मु तो जो नहीं लाए ना वो खुद से पूछ वह अपना रीजन आगर आपने मेरा मैसेज देख लिया था और फिर भी नहीं लाए तो मैं बोलूंगा भाईया थोड़ा सा प्लीज डिसिप्लिन में वेनर में आ जाओ जो भी दस वारा बच्चों ने हाथ उठाया है और अगर को सारे पोस्टर्स खरीते हो मोटिवेशन वीडियो सुनते हो मैंने का सब को कच्रे में डाल दो आप आप ने बस अपनी दिवार पे एक लाइन रखनी है हमेशा अपने जिन्दगी में पूरी लाइफ टाइम सिस्टूडेंट लाइफ की बात नहीं करना मैं या ट्यू टू स्कूStudy गर आप ने को सिस्टू लेने वाला then छोटे घर में रह रहा हैं या बहुत बड़े में रहा हूँ या बहुत बड़े में रहा हूं यह चीजा मेरे लिए इतना इंपक्ट नहीं करती मेरी लाइफ को मिरे को बड़ा मझाता है अगर आज इतना ही आनंद आएगा आखा отправ के साथ आप रह रहे है को बहुत आत्मा जायागा कहीं में तो आपने साथ हमेशाय इमांदार रहना है कि अगर आप अपने साथ ऑपने साथ हिमानदार नहीं हो न भाई तो आपको ना इस जीवन में आगे कोई नहीं ले जा सकता कोई भी नहीं अब खुदी अपना नुकसान करोगे तो हमेशा ना हम जैसे दूसरों से राय लेते हैं कि सिंगल गुरूप दूँ यहां बोथ गुरूप दूँ आता है मन मे है कितने number of days है कब तक पूरा कर लूँगा रिविजन के लिए दो ढ़ाई महीन है क्या मैं आंसर निकल के आ जाएगा आपका तो आपको लिखना होता है मेरे भाई तो जो नहीं लेकर आए notebook completely fine प्लीज कोशिच कीजिएगा अगली ख्लास से आप जरूर लेकर आएं notebook को ठीक है और जो लेकर आएं आपकी notebook में पहले page पर लिखेगा प्लीज पहले page पर लिखेगा अपने वो marks पहले page पर लिखता है first page पर बड़ा बड़ा अपने वो marks और उपर लिखना नीचे क्योंकि मैं कुछ और भी लिख वाऊंगा अपने वो marks जो आप audit में अचीव करना चाहते हैं realistic figure रखना realistic figure रखना यह नहीं कि आपने हेंडड़ी लिख दिया achievable figure रखना जो objective बना रहे हो आज जो target बना रहे हो उसको achieve कैसे करना है वो मैं बताऊंगा तो अपने वो marks जो आप audit में achieve करना चाहते हो और उन marks के लिए effort करने के लिए भी तयार हो वो marks लिखो वो अपने हिसाब से मैं कह रहा हूं उतने ही नंबर पेपर में आएंगे उतने ही क्योंकि अगर आपने लिखा 80 या 90 और आप लिखते टाइम ही serious नहीं हो तो घंटा नंबर नहीं आएंगे बट अग चाहिंटेड अगांटेंट वाली फिलिंग के साथ responsible हैंट से responsible हैंट से मतलब जैसे चाहिंट अगांटेंट साइन करता है तो उसका साइन बहुत ही responsible signature होता है तो उसी एंगल से मैं बोल रहा हूं उसी mindset के साथ आज आप अपनी notebook पे देखो मैंने आपके सब के नाम के साथ सी यू शूट फी लिटल रिस्पॉंसिबल आप अपने marks लिखेगा मैं वादा करता हूं उतने marks आपके पेपर में आपके आने वाले एक्स्ट्र आएंगे कम नहीं आएंगे वादा है मुझसे ठीक है जी कि आप उस number को लिख सकते हैं आप एक range भी लिख सकते हैं पांस से साथ わかり वहीं लिख सकते हैं दस number की रेंज भी सकते हैं 20 number की रेंज नहीं लिखेंगे 50 से सतर है 65 तो 70 एक reasonable range है 75 तो 80 reasonable है 다리 वो 85 रीजनेबल है 85 तो 90 रीजनेबल है 87 तो 93 बहुत रीजनेबल है उसके लिए अलग लगेंगे पांच लग के इनाम की कटेगरी में आ गए फिर आप कि आप लोगों ने रिवोर्ड फंक्शन नहीं देखा गया मेरा कि 95 पे पांच लाग का इनाम है लेकिन हम एक लाग देंगे या पांच लाग देंगे वह हम उस अटेम्ट के रजल्ट पर डिसाइड करेंगे विटा पंद्रा बच्चों क्या आ गए कि कैसे देपाऊंगा आप बताओ नहीं देपाऊंगा ना एक बच्चे क्या है बाकी सब ठीक है 21000 वाली कर्टेगरी में तो सकता है मुझे आईफोन देदें एक डेट लाग तो वह डिपेंड गरता है स्टूडेंट के ऊपर चलो जी यह फोटो ले लिए आपने ठीक है ब हरना हो कि अविदा अब यह इस तेस्ट को देंगे सब स्वेस्टोटिट मेरे साथ है को लोजी लोजी देखेगा आवो लिए अधा कि पेली सिचुएशन बकाता है् फाइनिश्च इस्टेट्मेंट और मैटिरियल री मिस्टेट्टफिड फाइनिश्च टेट्मेंट अर म क्वालिफाइड ओपिनियन जाएगा ठीक है फिर आप बोलो मेटीरियल तो है और पर्वेजिव भी है तो एडवर्स समझाया अगली सिचुएशन ओडिटर इनाबिलिटी टू अप्टेन सफीशेंट एप्रोप्रियेट ओडिट एडिट इनाबिलिटी तो कह रहा है जो पॉस्तिबल इफेक्ट है वो मेटीरियल तो है पर्वेजिव कौन सा ओपिनियन क्वालिफाइड अगर यू आर अनेबल तो अप्टेन सफीशेंट एप्रोप्रियेट ओडिट एडिट वेटराएं इस ना ले पाएं को ना ले करते ओंती इंग तो दुबारा स सब्सक्राइब को करते सेम बात लिख देते हैं, अब एक बार लिख देंगे क्या वर्ड यूज करते हुए, possible, क्योंकि ऐसा भी दो सकता है न, हमको evidences ना मिले हो, आगे देखेगा, और, यह और क्यों आया, क्योंकि यहां पर अब हमें second situation को cover करना है, और the possible effect, वड़ क्या आगया है यहां पर, on the financial statement of misstatement, if any, that are undetected due to inability to obtain sufficient appropriate audit evidences, तो basically, nutshell में अगर बात करें, तो यह हमें क्या बताता है, effect, ठीक है जी, आगे चलते हैं, pervasive effect क्या हो सकते हैं, on the financial statement are those that, बटा, substantial को बोलेंगे, pervasive या non-substantial को, substantial को तो कह रहा है, pervasive effect on the financial statement are those that in the auditor's judgment, यह judgment का game है क्या, मैंने बताया था न, करके भी, this is my judgment, कि inventory substantial portion है या नहीं, मुझे उस time पे judgment use करना पड़ेगा, तो कह रहा है, in the auditor's judgment, तीन situation है, effect of misstatement are not confined to a specific element, इसका मतलब क्या हुआ, वो सब जगे फैला हुआ है, misstatement are not confined to a specific element, इसका मतलब क्या हुआ, वो जगे फैला हुआ, क्या रहा है, आया न, प्रवेजिव effect का मतलब क्या है, इसका मतलब क्या हुआ वो हर जग है फैली हुई है तो इसका मतलब परवेशिव है अगला एक्जांपल देखना इसका इफ बेटा आप भी मिस्टेटमेंट वड़ना एड़ कर सकते हो किताब में अपने रिडिंग के लिए इसका मतलब किसी एक आइटम पे हो सकती है किसी एक अकाउंट पे हो सकती है इफ सो कनफाउंट लेट से इन्वेंटरी रिप्रेजेंट और कुड रिप्रेजेंट एस सब्स्टेंशल पोर्शन ओव दी फाइनेंशल स्टेटमेंट तो भी यह बताओ परवेशिव हुआ है नह जैसे एक्जांपल रिवेन्यू अगर रिवेन्यू में स्टेटमेंट है तो रिवेन्यू में ही है या डेक्टर मे भी होगी फिर इन्वेंटरी में भी हो सकती है फिर अकाउंट कैशन में ही ना है आपने डिस्क्लोज ही नहीं की, पीपेनी का डिस्क्लोजर नहीं डाला, तो ये भी क्या है आपका मेन चीज था जो कि आपने छोड़ दिया, परवेजिव समझ आया, तो परवेजिव का मतलब है impact on the financial statement, या तो गलती हर जगे फैली हुई है, या वो एक जगे पर ये लेकिन उसका impact क्या है, substantial या तीसरा, वो गलती किस से related है आपकी, डिस्क्लोजर वीचा, fundamentals डिस्क्लोजर, ठीक है, समझ आया, मेरको audit report से सिर्फ इतना ही कराना था, अगर आप चाहें, तो इस पूरे portion की भी आप picture ले लिजेगा, और आप इसको अपनी book में notes में बना लिजेगा कल, भाईया, एक बार full screen कर देना भाई साब, ठीक है जी, इनको ना मैं snip tool से cut करके भी टेलिग्राम पे एक बार डाल तूँगा, आप लोगों के लिए, लेकिन आप फिल भी picture ले लिजे, ठीक है, अब चलते हैं, वापस चप्टर नमबर बन पे, अंजी, आपने ब्रेक, ओके ब्रेक, रुख जाओ, ले भाई, किछ लेखो, ब्रेक देऊं क्या, लाइव आलो, ब्रेक, लाइव आले सभी स्टुएंट बताएंगे, ब्रेक की requirement है क्या आपको, मजा नहीं आ रहा ग्या, क्या रहे हो, बुख तो मुझे भी लग रही है जार, देखो आपको ना इसी बात पर एक चartet सुनाता हूं मैं जान से सुनिएगा मेरी बाते, घम, ब्रेक ही चल रहा है मेरे भाई, ब्रेक, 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 कि दो है है, सुनिएगा है लो जी मेरे एक फ्रेंड है यह किसी ने पहले भी सुना होगा मेरे से मेरे एक फ्रेंड है निप्वून सिकली है सुनाया किसीने पहले के वह चाटर्ड अकांटेंट भी है अले में और वह न भी यह साला कि आमनहों वहाग्र्श वह पुने से आया हुआ था पुने रहता है वह तो पुने से महें पुंपिक्तल्विस दॉर से क्लाकव शॏर्ण इसने का में ग्राइख ला लिया हम कहां बैठे थे बीर कैफे भी बैठे थे हम लोग तो मेरे को ना कुछ चाहिए था तो मैंने डिसेंसी के साथ क्या क्या है ऐसे हैंड रेस कर लिया जब भी वेटर देखेगा अब ना आ जाएगा मैं दो मिनिट हो गया क्या कर रहा है साले भाया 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 भी नहीं भागल साला चिला कैसे खड़े होगे भाया मैंने गा साले तू कंपनी सेक्रिट्री है तू चार्टर एसे ही आते हैं यह लोग वह भाग गया पीनेट्स ला दो भाया मैंने का भाई माफ करना इसको चड़ चुके है थोड़ी सी तो पागल आदमी है तो वह कभी भी है हमारा दोस्त है हाँ रागिर स्ट्रग्लिंग डेश से हमारे साथ रहता है बहुत उसने मेहनत किये रागिर को जानते आप लोग लो जी अब मैं निपुन की आपको एक कविता सुनाता हूं ध्यान से सुनियेगा ठीक है और समझ येगा और फुल स्क्रिन क्लीज मुझे रखियेगा हाँ सुनियेगा डिस इस बाइ माइफ्रेंड निपुन सिक्री लेकिन जब वो कवि के रूप में होता है तो अपना नाम निपुन नहीं यूज़ करता वो उस टाइम पे बेफिक्र यूज़ करता है ठीक है वो बेफिक्र के नाम से जानते हैं उसे तो क्या कहते हैं देखेगा हर गुना की कोई सजा होती है हर दुख की कोई वज़ा होती है दुबारा रिपीट करूँ हम आपके लिए हर गुना की कोई सजा होती है हर दुख की कोई ठक हार कर कभी रुख मत जाना हर रात के बाद सुबा होती है पहले लाइ क्या कहता है हमारा निपन भाई हर गुना की कोई सजा होती है हर दुख की कोई ठक हार कर कभी मत जाना हर रात के बाद सुबा होती है अब आगे क्या लिखते हैं वह अब आप सीए कॉर्स कर रहे हो बहुत बार ऐसा लाइज में आएगा अब ठक जाओगे परिशान तो उसके लिए वो क्या लिखते हैं जब जब तुमको डर लगे क्या कहते हैं जब जब तुमको डर लगे अगनी पत पर चलने से जब जब तुम घबरा जाओ सच की रापर बढ़ने से जब जब आख से ओजल हो, मंजिल ये अधिकार से, बहुत बार ऐसा होता है, कि एर ओडिट की क्लास लेनी है, फेस टू फेस में जाना है, बड़ भाई पैसे नहीं है, क्या करें, होता है ना बेटा, आलात अलग अलग हो सकते हैं बच्चों के, तो प्रोब्लम दुबारा सु प्रोब्लम दे, क्या कहते हैं, जब जब तुमको डर लगे, अगनी पत पर चलने से, जब जब तुम घबरा जाओ, सच्की रापर भढ़ने से, जब जब आख ये ओजल हो, मंजिल ये अधिकार से, जब जब दिल ये बोजल हो, हाला तो पिमार से, तो आपको क्या करना चा हार मत मानना, क्या कहते हैं, कुछ भी हो जाए हार मत मानना, आगे लास्ट लाइन, कहते हैं, हार जिसने मान ली, उसके बारे में लिखते हैं, जो बच्छा हार गया, उसके बारे में लिख रहा है, हार मानने वालों की ना तो इस लोक में, ना पर लोक में कोई जगा होती है ठक हार कर कभी रुक मत जाना हर रात के बाद सुबा होती है तो बात ऐसी है अगर आप रुक गए C.A. कोर्स क्या है C.A. कोर्स है कि हर बच्चा ना 6 गंटे पड़ाई गर रहा है और हम लूस कर जाते हैं विकोज हम ठक गए हमारे माइंड ने जवाब दे दिया कि भाई अब और लेकिन जो स्टूडेंट ये समझ गया कि भाईया अब असली जर्नी स्टार्ट हुई है और अब मुझे इस ते आगे 6 गंटे पड़ना है तम मैं exceptionally बनूँगा तम मैं बाकी से आगे निकलूँगा तम मेरी life में कुछ नहीं आएगा वही दिन समझ लेना आप बिल्कुल definitely rank या आप बहुत आगे जाने की तैयारी कर चुके हो ठकना नहीं है बिल्कुल भी जब आपको लगे कि याँ ठक गया है ना तब ही लगना चाहिए आपको सा लास्तो काम करना ही है थर्ड क्लास में शायद पता नहीं सेकेंड लेक्चर था जब मैं यहाँ पर आया बेटा मेरी बहुत तवित खरापती ठीक है मतलब मैं पढ़ाने के हालात में तो नहीं था अगर यह लेक्चर पंदर आया बीसवा होता तो मैं मैसिस डाल देता कि भाई आज नहीं पढ़ा पाऊंगा सिंस आपका सेकेंड लेक्चर था मैं छुट्टी तो करी नहीं सकता था किसी भी कीमत पर यहाँ पर आया माइंड सेट बनाया कि सिर्फ स्टार्ट करना है और वो ऐसा स्टार्ट होगा कि पता ही नहीं चला कपती नहीं हंते निकल गए तो सब नहीं गेम किसका है माइंड का अगर मैं आपको बिगनिंग में बोल दूंगा ना आपका बेटा पंदरा मिनट का ब्रेक होगा तो अब एक घंटे बाद ही घड़ी देखने लग जाओगे यह पंदरा मिनट का ब्रेक कब होगा लेकिन अगर आप माइंड सेट बनाके बैठे हो भहिया ग्यारा से दो नोन स्टोप चलेगी गाड़ी बीच बीच में ब्रेक होगा लेकिन वो बैठे बैठे होगा किसी को नेचर को ला रही है चुप चाप उठके जाओ और आके बैठ जाओ अगर आपने वो माइंड सेट बना लिया तो मैं गैरेंटी दे रहा हूं दो बज़े तक आप नहीं थकने वाले कभी नहीं थकोगे क्योंकि आपको क्या पता है कि ब्रेक नहीं होगा माइंड सेट के लिए रहे कि ब्रेक नहीं होगा तो माइंड सेट के लिए रहे ब्रेक नहीं होगा चले आगे किसी को अगर वोश्रूम जाना है वो जाना है वो ब्रेक दे दे भाई चले जाना भाई लो जी आज चैप्टर वन का दुबारा अब्जेक्टिव पढ़ते हैं ब्रेक की जरुत लगे तो बता दे ना दे देंगे हम पढ़ रहे थे से 200 पहला कंसेप्ट अब्जेक्टिव ओडिटर वापस आ गए वहीं पहीं क्यों क्यों कि एक लाइन पढ़ाने के लिए मुझे वापस आना ला पड़ा एस पर से 200 क्या कहता है क्या कहते हैं तो अब्टेन रीजनेबल एशूरस अबाउट वैदर दी फिदेश वर्ड ओर अगर ऐसा होता है तो देर भाइन अब्लिग दी ओडिटर तो एक्स्प्रेस एन opinion on whether the financial statement are prepared in all material respect in accordance with applicable financial reporting and to report on the financial statement and communicate as required by the essays in accordance with the auditor, khatam फिर दो लाइने थी, in all cases when reasonable assurance, अब पढ़ना है अब पढ़ने है पहली बार, in all cases when reasonable assurance अच्छा, दूसरी best opinion क्या हो सकती है, reasonable तो नहीं है तो दूसरी क्या होती है, best qualified, कि सब सही है, इसको छोड़कर in all cases when reasonable assurance cannot be obtained, एने qualified opinion in the audit report is insufficient correct, true and fair view में ले नहीं पा रहा qualified insufficient रहेगी मतलब वो भी सही, तो बचा क्या, या तो disclaimer दे दो, या फिर छोड़कर ही जाओ, अगर समय से पता चल रहे हैं, तो क्या कहता है, the essay required that the auditor disclaim an opinion or withdraw from the engagement, अब मजे की बात यह है, कोई बताएगा, which essay required 1105 requires, वो आपको बताता है, कि अगर ऐसी situation है तो क्या करना चाहिए, कि लिएर जी सभी को यह इसकी summary है to obtain reasonable assurance, auditor को financial statement देखना है, whether they are free from material, miss statement opinion देनी है, report बना के देना है और communicate करना है, report को as required by the essays, चार general language है, read करेंगे, skip करनी है यह दो point के साथ प्लीज लिखेगा, learn मैंने लिखवा दिया है, as it is, ठीक है यह जो line है, यह सिर्फ read वाली line है यह जो करते रहो, बाद में छोड़ देना, one liner जो है वो यहाँ पर already cover हो जाती है analysis है basically, उपर वाली बाद जो मैंने समझाई है, उसी कोई दुबारा तोड़ के लिखा है तो यह लिखा क्यों है, क्योंकि कई पार MCQ correct incorrect कहीं से भी आ जाता है तो अगर आप read करके भी जाएंगे ना तो mind में click 100% आपको paper में हो जाएगी आपको दिमाग नहीं लगाना तो क्या कहता है देखेगा an analysis of above bring out the following points clearly, क्या-क्या, देखेगा auditor objective is to obtain reasonable assurance whether financial statement as a whole are free from material misstatement, whether due to fraud or errors are same ही तो बात है उपर से निचे वतार के रिखे आपने यह बता रहा है reasonable assurance क्या है तो कहता है reasonable assurance is to be distinguished from the absolute assurance what is absolute assurance absolute assurance is a complete assurance or a guarantee that the financial statement are free from material misstatement however, reasonable assurance is not a complete guarantee although it is a high level assurance but it is not a complete assurance ठीक है जी audit of financial statement is carried out by the auditor with professional competence and skills in accordance with the standards on auditing audit procedure are applied हम audit procedures लगाते है are applied in accordance with essays audit evidences is obtain procedure लगाओ evidence obtain करो evidence को क्या करो evaluate करो अब evaluate हो गया तो क्या करेंगे on the basis of that conclusion are drawn up and an opinion is formed समझ आया it leads to the high level of assurance which is called a reasonable assurance but it is not an अब ICI क्या कोश्चन बनाता है मतलब इससे घट्या कोश्चन नहीं बन सकता क्या क्या कहता है हमारा book कि सबसे पहले आप क्या लो audit procedure लगाओ हाया न procedure लगाकर क्या obtain करो evidence फिर उन evidence को क्या करो और evaluation के बेस पे क्या frame करो और उस conclusion के बेस पे opinion दे दो और opinion के बद रिपोर्ट नहीं है final report बना दो यह flow हो गया audit procedure लगाओ evidence obtain करो evaluate करो opinion frame करके रिपोर्ट में डाल दो ICI कहेगा select the correct statement mcq for one mark select the correct statement flow देगा audit procedure, evidence obtain, evaluation, conclusion, reporting 5 points दे दिए फिर दूसरा लिखेगा evidence obtain, audit procedure, opinion, evaluation, report ऐसे चार देदेगा you have to just apply your mind and select the right or correct flow of doing audit बिल्कुल basic तो अगर यह ना भी लिखा होना किताब में तो भी आप select कर लोगे है कि मैं कैसे audit करता हूँ सबसे पहले opinion होगा आप select कर लोगे क्या कि पहले opinion दूँगा बाद में सारा काम कर नहीं तो you can just simply remove this statement in your second or third reading मैंने हाला क्यों पर लिख दिया ना second पढ़ेगा अब यह बताता है misstatement misstatement in the financial statement can occur due to fraud or error or both the auditor seeks to obtain reasonable assurance whether financial statement as a whole are free from material misstatement caused by fraud or error हम evidences लेते हैं to ensure that the financial statement are free from material misstatement ठीक है auditor has to see effect of misstatement on financial statement as a whole in totality हमें effect देखना होता है total पे तक हम एक opinion frame कर पाएं तो यह भी simple बोल रहा है evidence लेना है so that कोई भी material misstatement ना हो obtaining reasonable assurance that the financial statement as a whole are free from material misstatement enable the auditor to express an opinion on whether the financial statement are prepared in all material respect in accordance with applicable FRF पूरा ही objective आपस से copy-paste कर दिया the opinion is reported and communicated in accordance with audit finding through a written report as required by standard on auditing और standard on auditing कौन सा है reporting का essay 700 तो in simple words you just simply skip these four points ठीक है अगर आपने उपर वाली definition को समझ लिया है you know कि reasonable assurance क्या है material misstatement क्या है essay कौन सा बोल रहा है क्या report देनी है you are good to go clear यहां तक अगर अब आप एक actually मैं बोल रहा हूँ अगर आप एक break लेना चाहें ले सकते हैं but it should be five to seven minute और उसके बाद हम वापर से continue 10 minutes में तो class खत्म हो जाएगी अ हां एक पांच मिनिट का break लो कुछ बच्चों को required है एक five minute का break ले लिजे घड़ी के हिसाब से ठीक है कि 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 क्या कह रहे हो बेटा चैप्टर के marks कि क्या के रहे हो इधर आके बताओ कि कि नोट्स class के बाद दिखाना नोट्स class के बाद दिखाना विखि मैं भी तो break ले रहूना साथ साथ कि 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 नई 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 कुछ नहीं खाऊंगा भाई नई नई कि कि क्लास के बाद खाएंगे विए अ आ पीजा खाने जाए नई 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 पीजा विजा नई कि कि लाइब वाले सभी स्टुएंट प्लीज बताइएगा आपको लेक्चर कैसा लग रहा है प्लीज यह मत बूलेगा कि सर आप चैट कम देखते हो या मैसेज का रिपलाई कम करते हो क्योंकि वह मेरी मजबूरी है अगर मैं चैट देखने लगा तो क्लास का फ्लो टूट जाएगा मेरी कोशिश रहते कि मैं आपको बैस्ट टू बैस्ट अपनी सर्विसिस दूँ वह वीडियो दिखा दो हां जी कि आप हैंड रेस क्या करो बेटा मैं पीछे तक देखता हूं अच्छा आपका दिखाने होगा मुझे कोई बात नहीं है आगे से ध्यान रखेंगे स्टेश का कोई बात नहीं आगे से हुआ हुआ है बहुत बड़ी है पॉइंट है और एपसलिटली राइट कंट्रोल फेलियर की वज़े से भी तो मैं कैसे दे पाऊंगा बहुत अच्छा पॉइंट बताया आपने बिलकुल सही है हाँ मैं ध्यान रखूंगा कैसे आप हैंड अच्छे से उठाना कि कोई बात निकल से आप यहां बैठोगे मैं आपकी चेट लगोंगा ठीक है ओके डाने जी वेलकम कि वो मार्क्स था मार्क्स लिखवाना था मेरेको फर्स्ट पेच पर लिखवा दिए हाँ अजी है अगे अधी है भाई है हाँ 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 अ मैट्रियल ट्रांजेक्शन इतनी नहीं निकलती कभी वे तो है अधी कि अधी कि अधाव को अधाने क्लास के बाद लेता हूं क्लास के बाद खड़े वे राम से लेता हूं आपके ठीक है अभी मैं कुछ कर रहा हूं बेसिकलिया आप लोगों के लिए अधान जी कि अधान के बाद देखूंगा बेटा अधान है अधान है अधान है कंपनी निया फॉम है अधान है तो बिल्कुल मिलेगी आपने कुछ तो काम किया है ना अधान है डिपेंड गरता है मैनेजमेंट और आपके अग्रीमेंट पर अधान है कि अधान तो चेकिंग के बाद देते हैं ना चेकिंग तो करी नहीं पा रहे अनेबल ठीक है कि कैसे कि यहां पर सफीशन का मतलब है जितना होना चाहिए उतना यहां पर सफीशन का मतलब कहीं भी कम से नहीं है कि सफीशन मतलब चाहिए इतना सा है मैं काम चला लूँगी ना भाईया जितना चाहिए उतना सफीशन चाहिए जितना हां वेलकम कि यार निवास वाई एक बार आके जरा यह वाई-फाई कनेक्ट करना या मेरे को वोट्स आप कर दो आप पास्वर्ड मरत शुडाल कि अच्छा सुनों सुनों निवास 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 इसका ओडियो प्ले करने के लिए केबल लगाना होगा ना दे दो हाँ हाँ माटीरीयल तो है बड़ी गलती तो है लेकिन पूरे फाइनेंशल हिट नहीं कर रही है कि और यह अगुग है नहीं उल्टा बोलो आप पहले कोई कंपनी का डिरेक्टर था अब वो ओडिटर बन गया तो फैमिली रेटी थ्रेट है क्योंकि उसके वहां पर रिलेशन्शिप है कंपनी के प्लेस पे क्यों नहीं कर सकता है रूल होते हैं इसके अप से फैनल में पड़े it लो साल के बाद उसके बाद सीधा हाहँ बाद में इसके बाद कोई लेक्चर नी होगा योटी ओपे एंए उसके बाद सीधा हां बाद में ये क्या है ये क्या है ये क्या है लाइब वाले प्लीज एक बार कमेंट करके बताएंगा कि आपको ओडियों आ रहा है क्या और ये कोपी राइट अब आप मैंने कर दिया ना बंद मेरा अपना पर्सनल ओडियों है हां मैंने उसको कर दिया बंद वो कोपी राइट नहीं आएगा येस ओके एक स्क्रीन मत दिखाना ठीक है अभी लो जी मैं आज आपको एक वीडियो दिखा रहा हूं अब आप है न मेरे स्क्रीन को ले आओ हां और मेरे को भी रखना कोई बात नहीं आपर ये देखेगा एक वीडियो है छोटा सा दो मिनट का शायद ठीक है इस वीडियो में मेरे साथ एक परसन है जिनका नाम राजिंदर जोशी जी है जो की वाइस प्रेजडेंट है रिलाइंस में ठीक है पहले वो सीनियर मेरे साथ है जिनके बारे में नहीं बता रहा हूं बस आप ये वीडियो को सुनकर देखेगा और इसको कोशिश किजेगा हमेशा फोलो करें इस तरह की चीजों को ठीक है तो आज मेरा मूर था एक वीडियो बनाने का तो मैं सुबह बनाई थी वीडियो आज ये आज ही आज हम चाय पिने आएं बबलू भया के पास ये बबलू भया है ये वीडियो जरूर देखेगा बबलू भया कैसे हो बढ़ी आजे दार हो ना मैं ये वीडियो बना रहा हूं इसका एक परपस है बबलू भया जी चाय बनाते हैं और आपको खुशी होगी जानकर कि जहां पर मैं खड़ा हो ना ये जो दुकाने देख रहे हो आप ये ए ये वीडियो बनाने का परपस है फिर भी आप चाय बना रहे हो मतला आप तो कुछ भी मतलब आलीशान आदमी हो आलीशान घर है आपका सामने बबलू भयाजी की गाड़ी आए तो कहरें भया काम कोई छोटा बड़ा नहीं है जो काम बड़िया लगता है वो कर रहे है जिस आपको ना कभी अपने आपको किसी भी काम से रोकना कभी भी लगे जीवनमें कुछ करना और जरूर ना यह मत सोच रहा है काम छोटा है इस Kabut हुआ टो लोग किया सौचेंगे और utr patient रखता ऐए वो इंपोर्ट रखते हैं तोटि क dipping को किया सबसे सबसे बंग बढ़न हैं को अपको बड़ा कई राजदर राज़ेस और श्राथ आज्धे तो बेसिकली ना इनकी बेटी ये टॉप स्कूल में पड़ रही है तो अब बताओ ये मोटिवेटिंग है और आज इनकी दुकान कैसे वो भी मैंने थोड़ा बैक्ग्राउंड बाद में जाना एक्चली पहले यहां पने एक डावा हुआ करता था इनका इस जहां पर धुकान है बड़ी सी तो जो राजेंदर जोशी जी है पिछले काफी सालों से यहां पर जाते हैं जो दुआरका के बेसिकली एसी पी या कोई बड़े जो पुलिस अधिकारी वगेरा होते हैं वो भी इनके पास जाते हैं तो यह पूरे एक ग्रूप है इनका तो इन्हों ने इसको बुला है और तो एक काम का डावे से दो ड़ाई करोड़ काम तिरको लोन दिलवा देते हैं तो बड़े ऐसी दुकान महिने का चाय में कमा लेते हैं हम लोग तो क्यों ना वेचें तो दिस वेरी मोटिवेटिंग फुर में कि भाया काम कोई भी छोटा बड़ा आप दिल लगा के कर रहे हो तो आप छोटे काम में भी एक्सेप्शनली बहुत अच्छा कर सकते हो इस ओल अप टू यू कि आप उ रखे उसका एक्सपेंशन वोड था कि मैं इस तरह से इसको पूरे एरिया को कैप्चर कर लूँगा मैं कर लिया उन्होंने तो मेरे लिए बड़ा मोटिवेटिंग था इसलिए मैं वीडियो बनाया आज आप लोगों के लिए आपको कैसा लगा बड़े लगा दौर का में ह पहले कुछ साल के लिए तो वहां पर जो बोल रहा हूं बिल्कुल सही बोल रहा हूं ठीक है तो वहां पर जैसे मैंने मानलो कैप बुक की सामने से एक अच्छी गाड़ी आ गई आप उसमें बैठे तो ड्राइवर नहीं है वो एक परसन है जो ऑफिस से घर जा रहा है तो वह रूट डालके बुक कर दिया वही ताकि साथ में कोई आ जाए ताकि दोनों का टाइम पास हो जाएगा और उसका गैस का खर्चा भी बच जाएगा तो कभी कोई पार्टनर मिल रहा है कभी डिरेक्टर मिल रहा है कभी किस कंपनी का कोई मिल रहा है तो मतलब माइंड से बिलकूल अलग हैं वहां के लोगों का वहां के लोग समस्ते ही नहीं की काम है वह दे आर इंजॉइंग लाइफ मैंने बुल आप यह क्यों कर रहा हो कि रहा है यह वी आर मिटिंग पीपल यार इतनी बोरिंग लाइफ है गाड़ी में बैठके दो लोगों से मिल लेते हैं इंजोई कर लेते हैं रास्ता निकल जाता है और गैस का खर्टा जब जाता है वहाँ पर कोलेज जो बच्चे जाते हैं मतलब अग्रीमा की तो पूरी फैमली यूएस में है अगर आप लोग वह नहीं बता हो तो वह यूएस बेज़ी हैं सब लोग तो अग्रीमा की कजन वग रहे हो एं तु तो गंटे स्पेर काम कर रही है उनका माइंड सेट ही ऐसा है कि वी वांट टो बी एन इंडिपेंडेंट लाइफ हमें सब कुछ तुम्हें आज वेटर का काम करते हुए तुमारी पिताजी देख लेंगे ना कि चाय पकड़ाने के लिए तरको इतना बढ़ कि हमारी इंडिया काना माइंड सेट यूए जैसा होने में मुझे लगता है कम से कम सो साल तो लगी जाएंगे क्योंकि जब मैं यूए से वापस आया था ना तो मुझे ना महीना लगता था रिकवर करने में आक्चुली में लोगों को लगता था नाटक कर रहा है बड़ अब वहां तक पहुंचने में तो एक्चुली में बहुत टाइम लगेगा लेकिन आपको जरूर बोलना चाहूंगा कि कुछ काम जरूर करो अपने एजुकेशन के साथ ताथ अपने लाइफ में तक कि आपको फील हो कि येस यू आ वाकिंग आप हमेशा इंडिपेंडेंड आपको किसी की जरूरत नहीं है आगे चले लोग उसके बाद आता है एक कंसेप्ट आपका स्कोप एन एस्पेक्ट्स ओपॉडट इस्पेक्ट्स ओपॉडट इस अपर टाइम कम है तो एक अच्छा इंग करवा देता हूं अभी क्लाइंट के कं wellness भी तोψे होver सकते हैं पिल्कुल स्केन बी ऐनादर एग्जामपल्स उपफ़ 2010 कhen थे इवसके साथ देखेगा वापस से ऑपके लिए यहाँ परद रिड कर रहा हूं ठीग है ऐसा हो सकता है जो आपको फाइनल बुक प्रिंट होगे मिले न तो उसमें चारो पॉइंट मिले ही न क्योंकि मेरा जज्जमेंट अगर बोलेगा यार ज़रुवत ही नहीं हटाओ ॐज को रोलेगा ज़या ज़रुआर जो आपको अप्रिंट मिलेगा जया ही नशिव सममेंट जाखनाय लेगा जाहिए यॵैब विक्ट नुट अखन हो मिलेगा जो जातुड़ बुआ तो फॉचिन अप्रिंट के स्थेटेटर ऊच्यौन low level, ignore करो however, reasonable assurance is not absolute assurance, this is due to inherent limitation of audit, क्या कहता है reasonable assurance is not an, यह 100% assurance, this is because of inherent limitation of audit, की limitation बहुत है किसकी, हमारे audit की अब अगला concept हम क्या पढ़ रहे है inherent limitation of audit, इस concept के साथ लिख लो super important super important और मजे की बात आपको एक और बता हूँ paper में ना question यह नहीं आएगा inherent limitation of audit, ना या तो paper में आप से पूछा जाएगा कि an auditor cannot obtain absolute assurance please explain तो बड़ा simple question है, बहुत absolute assurance नहीं ले पाता, because there are many limitations, आप explain कर दोगे paper में question आएगा preparation of the financial statement मैं आपको पहले question बता रहा हूँ, कैसे कैसे बनेंगे exam में question आएगा preparation in the financial statement involves making judgment by management these judgment may involve subjective decision ठीक है, because of that auditor obtain only reasonable assurance kindly explain नाई तो उसने आपको concept दिया कौनसा, inherent limitation नाई उसने आपको ये बोला कि आप absolute assurance नहीं ले सकते, उसका reason बताओ, उसने simple क्या किया, inherent limitation का एक point उस point की एक line को उठा के paper में डाल दिया, और क्या लिख दिया please explain now, डूड़ते रहो, कि वो point किस में था, वो concept कौन सा था, फिर वो concept आपको explain level समझ पार हो, exam का किस level पे जा रहा है मतलब concept की heading भी आ सकती है main, उसका sub heading भी आ सकता है, nature of financial reporting एक्स्प्लेइन करो या उसका language explanation की कोई line आ जाएगी paper में और गएगा explain, तो जो आप वो निमोनिक से रटते थे न, कि भाईया inherent limit और आज भी teacher ऐसे पढ़ा रहे हैं, भला own teacher का, बहुत अच्छे teacher है inherent limitation of audit 5 points है, 5 points आपको रटा दिया, अब तो ते की तरह रट गए, कि inherent limitation of audit ही 5 points लिखना है, आरे भाई, 5 points आये न, paper में paper में 5 में से कोई एक, तो paper में दे दिया, आपको तो explain करना है, या पाचों में से कुछ भी नहीं दिया, explanation की कहीं से कोई line दे दी, आप खुद डून दो कौन सा point था और उसे explain करूँ समझ गए, किस level पर paper आएगा, मैंने I think ये तो clear कर दिया, अब मैं inherent limitation of audit को समझाऊंगा नहीं, क्यों already हम discuss कर चुके हैं, तो क्या कहता है, देखेगा, limitation है, जिसकी वेसे हम absolute assurance नहीं ले सकते, पहली line, as per SA 200, overall objective of the independent auditor and conduct of audit in accordance with standards on auditing, क्या कहता है, the auditor is not expected to and cannot reduce, इस line को भी छोड़ दो, क्योंकि इसके लिए न मेरे को उपर, अभी मैंने बोला था न, एक line को समझाने में दो घंटे लगेंगे, उसी से link करती है, तो inherent limitation of audit हम directly read कर रहे है, पहला कहता है, the nature of financial reporting, क्या रहे है, financial reporting का अपना ही nature ऐसा है, कि वो अपने आप में क्या है, एक limitation है, कैसे, financial reporting कैसे limitation है, क्योंकि मैं keyword highlight करूँगा, ठीक है, क्योंकि financial reporting के अंदर, involve है क्या, judgment, और judgment को, आप जैसे for example, management ने 10% provision बनाया किसी चीच का, आपके हिसाब से 15 बनना चाहिए, आप management को बोल सकते हो, आप गलती कर रहे हो, यह गलत है, आप intentional fraud कर रहे हो, बोल सकते हो क्या, वो कहेगा, हमारे ह हिसाब आ गया, हमारे हिसाब से मतलब, judgment आ गई, अप प्रूवी नहीं कर पाओगे, this is fraud or this is error, कर पाओगे क्या, तो this is very safe area, management बोल दे वही, this is our judgment, हा या ना, तो financial में क्या involve होता है, judgment, yes or no, दूसरा, जो बच्ची ने पीछे बोला था, हम जब audit करते हैं, तो हम यह मान कर चलते हैं, कि controls वगेरा, management ने बनाए हुए हैं, और वो सही तरीके से काम कर रहे हैं, बट actual में हो सकता है, ना कर रहे हो, yes or no, तो यह भी management की part की limitation हो गई न, यह हमारे part की है, पहले भी financial किसने बनाए, उसमें हो सकता है assumptions हो, दूसरा control कोन लगाता है, हो सकता है वो गलत हो, तीसरा example है, यह उसी का example है, तो दो आपको point दिये गए, nature of financial reporting के अंदर, पहला judgment, दूसरा controls, समझ आया, फिर कहता है, आपके audit procedure में भी limitation है, किसमें limitation है, पहला तो आप ही नहीं point बताया था, क्या कि हम 100% checking नहीं करते, बोला था आपने, कि हम भाईया, सारा 100% checking नहीं करते, yes or no, और ऐसा भी हो सकता है, sir, auditor अपनी limitation बता रहा है, कि मैं management से कुछ मांगूं, और management मुझे ना दे, तो management में not provide complete information, हो सकता है नहीं, sir, management भी तो ऐसी हो सकती है, कैसी हो, dishonest हो, जिसने जाली papers बना रखे हैं, हो सकता है, मैं ना पकड़ पाऊं, yes or no, तो पहले यहां तक read करेंगे इतने points, देखेगा, तो सबसे पहला point क्या कहता है, nature of financial reporting, क्या कहता है, अराम से read करेंगे, preparation of financial information, या financial statement, involve making many judgments by management, these judgments may involve subjective decision और a degree of uncertainty, अगर example दूँ, employee benefit liability, आप लोग बनाते हो, कि future की कितने book करनी है मुझे, accounts में, तो वो कितना liability book करना है, वहाँ पे judgment लगती है, कभी-कभी management उस liability को book करने के लिए, actually की भी help लेती है, तो आप बहुत सारी judgment यूज करके काफी accounting कर रहे है, तो क्या कहता है, preparation of financial statement involve making many judgment by management, these judgments may involve subjective decision और a degree of uncertainty, therefore, auditor may not be able to obtain absolute assurance that the financial statement or material misstatement due to fraud or errors, हो सकता है न, judgment गलत लगा रहा है, कि मैंने intentionally, आप कैसे prove करोगे, करी नहीं सकते, क्योंकि वो क्या है, judgment, one of the premises, premise क्या है यहां पे, premise का मतलब क्या है यहां पे, क्या है, basis, जिस base पर मैं audit कर रहा हूं, जिस base पर management, financials बना रहा है, one of the premise for conducting an audit, मेरा क्या अजम्शन है, basis, अजम्शन, one of the premise for conducting an audit is that management acknowledge its responsibility for preparation of the financial statement in accordance with applicable FRF, मैं मान के चल रहा हूं न, कि अगर मैं audit कर रहा हूं तो management ने financials पर FRF बनाए है, yes or no, and put devising suitable internal control, आपने proper control design किया है, however, such control may not have operated to produce reliable financial information due to their own limitation, control की भी तो अपनी limitation होती है, आपने design तो करती है, बट वो सही नहीं है, तो ऐसा हो सकता है, financial ultimately सही, ना बने, इसने एक example दिया है, आप चाहें तो इन example को skip कर सकते हैं, बट एक बर read कर लीजेगा, क्या कहता है देखेगा, consider for example that management of a company has devised a control that all purchase will, control आप मैं skip करने के लिए क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि जब तक आपका slaves खतम कर वाँगा ना मैं, आप ऐसे 5 control खुद लिख दोगे, तो आप ये control छोड़ सकते हो, तो क्या कहता है, example में, example that management of a company devised a control, क्या control बनाया, that all purchase will should reflect stamp and signature of an authorized person stating the date and time of receiving goods in the promise, control क्या बनाया, एक बंदा sign करेगा, stamp लगाएगा, जब भी समान factory के अंदर आएगा, ये control है, यादे मैंने बताया था, पर्चेस के flow में, तो ये control है, now what happen if concerned accountant and authorized person collude, दोनों आपस में मिल जाए और fraud करे, it is a case of overriding of internal control due to collision between two persons, overriding of control का मतलब उनने control को क्या किया, override कर दिया, collusion मतलब मिलकर fraud किया, आपको तो ऐसा लगेगा ना सब सही है, बट actual में सब सही नहीं है, तो ये control failure का example था, लग रहाएगी control सही है, बट control सही नहीं है, समझ आया, nature of financial reporting, ये तो था management के part के limitation, किसके part की थी, अब किसके part की करेगा discuss, auditor, तो auditor में सब से पहले क्या कहता है, nature of audit procedure, देखेगा, the auditor carry out his work by obtaining audit evidence through performance of audit procedure, हम evidences लेते हैं audit procedure लगाकर, however, there are practical and legal limitation on the ability of auditor to obtain audit evidences, क्या कह रहा है, किस-किस तरह की limitation है हमारे उपर, कुछ तो practical limitation है, कुछ, legal limitation है, अब ये दोनों के example देदेगा, कि form his opinion only by testing samples, it is an example of practical limitation of an auditor ability to obtain audit, practical limitation क्यों है, क्योंकि मैं 100% checking नहीं कर सकता, तो ये last line न, मजे की बात है, मापको ये ही बताऊंगा, आईसे ने क्या नाया डाला है, ये last line जो है न, it is an example of practical limitation, ये पहले नहीं थी, मतलब पहले भी था, कि auditor देखो, audit नहीं कर पाता, क्यों, क्योंकि देरा practical and legal limitation, example भी था, अब उसने spasily आखरी में एक line एड कर दी, कि वो sample basis पे checking करता है, ये कौन सी limitation है, practical limitation है, legal भी बताएगा वो, correct incorrect पूछेगा और कहेगा, क्या ये legal limitation है, आपने क्या बताना है, no, this is practical limitation, वो आपने दोनों example code करने पड़ेंगे, अगला क्या कहता है, एक second बेटा, कन से पूरा होने कर, management में note provide, complete information as requested by auditor, management आपको पूरा data नहीं दे रहा, there is no way, क्या मेरे पास कोई right है, कि मैं management को बोलू, उत्पड लगा के data दे, आया ना, मैं seize कर लूँ, एक investigation होता है, होता है क्या, सुनाएं, उसमें क्या होता है, जब आप as investigator जाते हो ना, आप तो दो-चार पुलिस वाले भी होते हैं, और आप सीधा जाते हो, side कर दो सबको, laptop seize करो, कोई बीच में अगर आएगा ना मालिक, कि नहीं लेने दूँगा, थपड़ा दो साल लेगो, पता है आपको, ये right होते हैं, किसके पास, मैं auditor, मैंने का evidence दो, उसने का नहीं दूँगा, मैंने का थपड़ा, कर सकते हैं, मेरे पाद नहीं है ये right, वो नहीं दे रहा, तो मैं ज़्यादा ज़्यादा क्या कर सकता हूं, अपनी report में, ना जी मैं भी मारूंगा, भाई मत मारना, ये right हमारे पास, ये किसके पास है, investigation, तो ये कौन सी limitation हो गई, legal limitation, भाई आपको इस तरह के right, तो क्या कहता है, management may not provide complete information, as requested by auditor, there is no way, by which auditor can force management, to provide complete information, in case he is not provided, with the required information, he can rely only report, ठीक है, he can only report, he can only report, it is an example of legal limitation, on the auditor ability, to obtain audit evidences, समझ आया, एक practical limitation का example दे दिया, कौन सा था, sampling, एक legal limitation का example दे दिया, क्या था, कि management may not provide, 100% information, the management may consist of dishonest, and unscrupulous people, या dishonesty रख लो आप ठीक है, and may be itself involved in fraud, management भी तो fraud कर सकती है, management भी fraud करती है, क्यों नहीं करती, financial inflate करने, management fraud करेगी, जबकि मुझे सब क्या लगेगा, सब, क्योंकि management तो evidence भी लगा देगी न, आया न, उसके पास तो सब पूरी power है, it may be engaged in concealing fraud, by designing sophisticated and carefully organized, scheme, which may be hard to detect by the auditor, yes or no, पई management है, control कोन बना रहा है, accountant तो entry कर रहा है, अगर मेरे को fraud करना है, revenue के entry book करनी है, मैं करवा लूँगा, उसके लिए जो जो evidence चाहिए, सब बना देंगे हम, और सब को दिखा देंगे, auditor को तो auditor सब देख रहा है, लेकिन actually fraud है, बट पकड़ पाएगा क्या, क्योंकि किसने की है, management न, जहाँ जहाँ impact आना चाहिए, हर जागे डाल दिए, accountant बना थोड़ी न गरेगा, कि नई management मैं आपको ये entry नहीं करने दुना, बोल सकता है कि accountant, तो अगला ये जो हो गया, ये क्या हो गया, fraud, मैं एक काम करता हूँ, छोटी सी न, pointer form में आपको summary बता देता हूँ, जैसे ये आपका fraud पे हो गया, ये दो point आपके किस पे निकल कर आए थे, एक practical limitation पे और एक legal limit, भाई याद भी तो करना है न, nature of audit procedure के अंदर क्या point लिखना है तो आपको दिमाग में आना चाहिए, एक example लिखना है किसका, प्राक्टिकल का, एक legal का और एक fraud का, ठीक है, the management may consist of dishonest, यह हो गया, it may be produce fabricated documents to lead him, lead मतलब lead auditor, to lead him to believe that audit evidences is valid, जबकि actual evidences is valid नहीं होते, it is quite possible that entity may have entered into some transaction with related party, तो अगला example एक उपर fraud हो गया, अगला क्या बन गया, related party transaction, such transaction may be only paper transaction, and may not be actually occurred, the auditor may not be aware of such related party relationship, or audit procedure, may not be able to detect probable wrongdoing in such transaction, हो सकता है, auditor के जो audit procedure है, वो इस तरह की transaction को identify ना कर पाएं, क्योंकि related party transaction है ना, सामने वाली भी मेरी company है, मैंने उसको का वही 5 लाग की sale किये, मैंने, invoice भी काट दिया, सब काम कर दिया, कोई पकड़ पाएगा, क्या, नहीं, क्योंकि सामने वाली party agree कर रही है, मैं उसको काऊंगा, भी या, क्या, आपको 5 लाग देने, इस कमने को कह देगा, हाँ जी देने, पर एक्चुल में, ना ही तो इन्होंने माल भेजा, ना ही उन्होंने पैसे देने, लेकिन उस point of time पे, ओडिटर को क्या बोल देगा, सामने वाला भी, क्योंकि वो उसका क्या है, related party है, यहां तक समझ आया, तो nature of audit procedure के अंदर, 4 point निकल कर आए, क्या-क्या बताओ, number one, practical limitation, legal limitation, दूसरा, fraud, तीसरा, related party, तो practical, legal, fraud, related, legal party, related party, तो चार point, management वाले में क्या थे, nature of financial reporting के, inherent limitation क्या थी, judgments, और basis for internal control, and preparation of financial statement, उसके बद बड़े simple, simple point है, यह self-explanatory है, number one, we are not doing investigation, तो हमारे पास वो right ही नहीं, as already discussed, audit is not an official, investigation, auditor cannot obtain absolute assurance, that the financial statement, are free from material misstatement, due to fraud or errors, एक बच्चे ने बताया भी था, class में, timeliness of financial reporting, हमें timely हमारा, audit complete करना है, in decrease in relevance of, information over time, तो क्या कहता है, देखिएगा, the relevance, अगर आपको सही time पे, सही information नहीं मिलती है, तो क्या उसकी कोई value है, बताओ, तो उसका relevance decrease हो जाएगा, अगर मैं आपको lead दे रहा हूं तो, yes, तो timeless, relevant information, relevant user तक पहुँचनी चाहिए, the relevance of information, decrease over time, an auditor cannot verify, each and every matter, therefore, a balance has to be struck, between reliability of information, and cost of obtaining it, ठीक है, example बाद में देखेंगे, अगला point कहता है, future event, मैं इतना detail में इसलिए नहीं समझा रहा हूं, जिसे related party, मैंने बहुत नहीं समझा है आपको, सिर्फ point read कर दिया, बता दिया, related party के सथा fraud कर सकते हो, हमारा बकाएदा एक standard है, ऐसे 550, जो की बात करेगा किसकी, related party की, बातर डेड़ घंटे, जो चीज़े हैं, वो सिर्फ read करके basic समझ लेना, क्योंकि उन्हीं सबका detail portion, हमारे आगे वाले chapters में आने वाला है, future event, future event भी एक limitation है, आपने AS4 पढ़ा है, पढ़ा है ना, कभी-कभी ऐसा होता है ना, कि 31 March को financial तो खतम हो गए, बट उसके बाद कोई ऐसा event आया, जो कि financial में record करना चाहिए था, तो आपने AS4 अगर आपने नहीं पढ़ाये तो पढ़ाये तो पढ़ाये तो अच्छी बात है, वो बोलता है कि कुछ event, adjusting event होते हैं, कुछ non-adjusting event होते हैं, अब भाई, ऐसा भी तो हो सकता है, 31 March को financial year खतम हुआ, मैं 30 April को audit करके चला गया अपने घर पे report बना के, हो सकता है क्या, आया ना, और 5 माई को, 5th of में को, कोई ऐसा event हुआ, जो कि कैसा event था, adjusting event, तो क्या वो मैंने cover किया, क्या मेरी audit report के sign करने के बाद ही, मेरी responsibility नहींगे उस client की, नहीं, भाई, मैं जा के अगले client की, तो ये भी तो एक limitation हो गई ना, कि मैं true and correct, क्योंकि future event के बारे में तो भाईया, किसी को भी नहीं पता, और हमें ना, किसी ना, किसी date पे तो अपना audit close करेंगे ना, तो future event पे भी हमारा complete standard आयेगा, अभी के लिए से plain पढ़ेंगे, future event और condition may affect an entity adversely, adverse event may be seriously affect ability of an entity to continue its business, हाया ना, Maggie का example था आपके पास, BS4 का engine का example था, जो कि मैं सारे SA560 में आपको दूँगा, the business may ceases to exist in future, due to change in market condition, emergence of new businesses model, और products or due to onset of some adverse events, तो future के उपर किसी का control नहीं है, हो सकता है, मैं अपना audit complete करके चला जाऊ, future में कुछ ऐसा event आ जाए, जिससे कि business क्या हो जाए, बंद हो जाए, तो आप ना, इसके साथ, इस point के साथ लिखो, SA560, 570, ये दो standard करने के बाद आप इस language को समझ पाएंगे अच्छे से, एक सगेंड वीटा, मैं ये वर complete कर दूँ, फिर आप से बात करता हूँ, ये हैं हमारी last time की book, ये हमारे last attempt की book है, ये बुक मुझे basically, इसमें जो ICNN concept जिस तरीके से explain के ना, मुझे ज़्यादा बेटर लगते हैं, ये concept कुन सा है, inherent limitation of audit, आप चाहें तो ये वाला book भी refer कर सकते हैं, मैं इसकी पीडिएव दे दुमा, तो सबसे पहले क्या है था, nature of financial reporting, यहाँ पर किसी को कोई doubt, नहीं न, उसके बाद आता है, nature of audit procedure, तो यहाँ पर पहली line में क्या लिखा है इन्होंने, there are practical and legal limitation, तीन point में divide कर दिया, कि management आपको data ना provide करे, fraud और audit is not an official investigation, फिर उसके बाद timeliness, summary में दिखा दिया, और other matter, यहाँ पर और भी limitation, जो बागी सबते, उसको other matter में डाल दिया, fraud हो सकता है, related party transaction हो सकती है, low and regulation का non-compliance हो सकता है, future events हो सकता है, so do you want this presentation, या फिर अभी जो पूरा detail में लिखा हुआ है वो, है, जैसा आप बोलो, मैं वैसा रख लूँगा, मुझे कोई दिख करने है, detail वाला, जा मुझे लगता है summary बनानी चाहिए, मैं summary बना दूँगा, जा मुझे लग रहा है, detail में रखना चाहिए, मैं detail पर रख लूँगा, पढ़ा दिया है, मैंने आपको ठीक है, आज आगे बढ़ना है, नहीं ना, assurance है, जो objective है, उसमें तो कुछ खास ही नहीं, जो objective है, उसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, सिर्फ दो paragraph है, तो एक तो आप इसको लिख के देख लीजेगा, और एक inherent limitation of audit के concept को लिख कर देख लीजेगा, अभी तक हमने क्या-क्या, independence of auditor आज आपने लिखना है, कल आप inherent limitation लिख सकते हैं, ठीक है, क्या कह रहे हो, बेटा, एक तो मैंने आपको दिया है, independence of auditor, दूसरा, आज मैं आपको दे रहा हूँ, inherent limitation of auditor, हलाकि मैं YouTube पर डालूँगा, ये single single minute की वीडियो, ये तो YouTube पर जो भी वीडियो डाली है, उसे मैंने एक ही question बोला है, independence, हाँ जी, queries लिजेगा, please, live और face to face, जो भी आपकी queries, अभी आप यहाँ से कुछ पूछना चाह रहे थे, पूछेगा बेटा, यहाँ से कुछ पूछ रहे थे न, हो गया, पर्वेजिव है impact of misstatement, पर्वेजिव का मतलब है impact of misstatement, बस, हाँ जी, यहाँ एक तो concept आप अपनी writing practice में, हाँ, अभी तक जो जो note करना है, आज की class तक जो जो note down करना है, दो chart मैंने दिये हैं, first और second lecture के, हो गय, उसके अलावा, नोट्स में तो चाये और कुछ मत बनाना, जो notes वाली book है, writing practice में आप कर लेना, एक तो independence वाला concept का writing practice, और दूसरा मैंने दिया है, यह आज inherent limitation, ठीक है, बुक से जब reading करोगे, revision करोगे, तो वो question भी करना कि, financial statement should not mislead anybody, उसके 6 points, पर्वेजिव है बेटा, impact of misstatement, आपकी मर्जी है, लिखने के लिए नहीं देरा मैं, बई मैंने, आपने screenshot ले लिया ना, picture ले लिया ना, opinion की और पर्वेजिव की, मैं आपको writing practice के लिए नहीं देरा हो, आप सिर read कर लेंगे, काफी है, ना, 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 नहीं लिखना, ठीक है, notes में नहीं लिखना, क्या कह रहे हो, पूरी किताब सामने खोल के लिख लो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, किसका, मैं आपी changes आज करूँगा, फिर final version भेजूँगा, ठीक है, वो आखरी में दे दूँगा, कल पर सुचेप्टर खतम हो जाएगा, तब दे दूँगा, चलो गाइस, कोई query नहीं है, अब लोग होगी, अभी तक तो आप, live आलो कोई query, अमन के query है, सर मुझे ये नहीं समझा रहा, क्या लिखना है, किसी student को नहीं समझा रहा है, मैं दुबारा explain कर रहा हूँ, प्लीज ध्यान से सुन लो, ताकि आपकी query बार बार ना है, जो लिखना है, मैं साफ साफ आप सब को दुबारा बता रहा हूँ, मेटा सभी सुनिएगा, देखें जी, आपके दो register बनेंगे, एक आपका बनेगा, writing practice का register, ठीक है, दूसरा आपका register बनेगा notes का, ठीक है, अभी notes वाले register में मैंने कोई आपको ज़्यादा suggestion नहीं दिये हैं, सिर्फ ये बोला है, इसके अंदर आप तीन चीजे mention कर लेना भी तक, नमबर वन, जो lecture 1 का chart है, वो, नमबर टू, lecture 2, flow of audit, ठीक है, इसके अलाबा कुछ नहीं, इसी register के first page पे आपने marks लिखे होंगे, ठीक है, दूसरा writing practice का register है, इसमें आपने क्या करना है, सबसे पहले मैंने जो writing practice के लिए आपको काम दिया है, वो दिया है, independence of auditor, और आज मैंने आपको दूसरा question दिया है, inherent limitation of audit, ये दो concept आपको तयार करने है, बस ये मैंने कुछ, hardly 30 minute में आप दोनों काम खतम कर सकते हो, ठीक है, ये मैंने काम दिया है, अच्छा अब ये बताओ, प्रासर साब आपको समझ आया क्या, sorry, अमन, अमन, आपकी query थी, अमन आपको समझ आया क्या, बताइएगा please, opinion and pervasive कहीं नहीं लिखना, आप लिखना चाहें, आपका choice है, मैं अभी आपको वो homework में नहीं दे रहा हूं, ठीक है, this is your choice, अगर आप notes वाली book में, एक page पे लिखना चाहें, types of opinion, आप लिखना चाहें, आप लिख सकते हैं, मेरी side से homework नहीं है, qualified opinion क्या होता है, सुनिएगा, qualified opinion हम दो situation में देते हैं, situation number one, जब आपको कोई material misstatement मिली, बट वो pervasive नहीं है, परवेजिव मतलब उसका impact पूरे financial पे नहीं है, तो आप qualified opinion दोगे, दूसरा, आपको client sufficient appropriate audit evidence नहीं दे रहा है, अब नहीं दे रहा है, तो we have to identify the possible impact of misstatement, कितनी गलती हो सकते हैं उस account में, अगर आप ये conclude करते हो, कि जो possible impact है उस area का, वो material तो है, बट परवेजिव नहीं है, आप उस account की checking नहीं कर पाए, जो impact है वो आपको लगता है material है, परवेजिव नहीं है तो qualify देंगे, अगर आप किसी area की checking नहीं कर पाए, और आपको लगता है कि impact material भी है, साथी साथ परवेजिव भी है, तो disclaimer of opinion जाएगा, ठीक है, सर, next class आपकी कल है, same time पे, tomorrow we have audit class at the same time, ठीक है, चलो जी, बाकी जिन बच्चों को समझ आ गया, सबके लिए बबाई, take care, keep enjoying audit with Kapil, जैहिं दोस्तों, आप अपने,